हेलो दोस्तों, अब देखिए आवाज़ ठीक आ रही है क्या? एक्चुअली वो वीडियो ना स्टॉप होने के बाद अपने आप ही वो बंद हो गया, तो लाइव वहाँ से अपना स्टार्ट नहीं हुआ। फिर दोबारा दूसरी दूसरा लाइव सेशन मैंने क्रिएट किया है और फिर मैं आपके सामने आई हूँ। तो आप बताइए आवाज़ वगैरह आ रही है क्या और लाइव स्टार्ट हो चुका है क्या? ठीक है, जल्दी से बताएं मुझे, मैं खुद देख लूँ पहले तो। <laughs> हाँ जी, लाइव स्टार्ट हो चुका है और जुड़ भी गए स्टूडेंट, जल्दी से पता चल गया देखो सबको। चलो मैं टेलीग्राम पे शेयर कर देती हूँ ताकि सभी स्टूडेंट आ जाए, उसके बाद स्टार्ट करते हैं। ये क्या लाइव स्टार्ट हो चुका है क्या? ओके, आ जाइए फटाफट से, आ जाइए जल्दी से। इसको थोड़ा सा आगे रखती हूँ। हम्म तो बताए क्या हालचाल है आपके, और आवाज़ अब ठीक आ रही है मेरी? अब एकदम बढ़िया आ रही होगी, कुछ इसमें कुछ दिक्कत हो रही थी जो ठीक कर ली है। सही आ रही है अभी आवाज़? ओके। तो बताएं क्या हालचाल है आपके? हेलो रानू, कैसी हो? बुक पहुंच गई आपके पास या नहीं पहुंची अभी तक? जैसे ही आपके पास बुक पहुंचती है आप मुझे अपडेट दे देना, ओके? जी मैम अब ठीक है, okay. Hello Sunil, hello Kamna, hello Deepa, सभी को हेलो, सभी को गुड इवनिंग, सभी को नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? कितने दिनों के बाद मैं इस तरीके से पढ़ा रही हूँ, बहुत अच्छा लग रहा है। हाय हाय हाय, कब से आपका इंतजार कर रहे हैं मैम? अरे बिल्कुल, मैं खुद इंतजार कर रही थी, लेकिन पहली क्लास में ही दिक्कत हो गई। जैसे ही मैंने स्टॉप किया ना, वो क्लास ही अब अचानक से बंद हो गई। तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? teaching aptitude पढ़ने वाले हैं। और teaching aptitude आपने पहले भी कई बार पढ़ रखा है, लेकिन बहुत सारे नए नए ऐसे स्टूडेंट हमारे साथ रोज जुड़ते हैं जिन्होंने अब तक teaching aptitude को बिल्कुल भी नहीं पढ़ा है। तो देखिए हम स्टार्ट करेंगे क्लास को, और आप सब देखो भले वीडियो को लाइक ना करें, लेकिन जो बाद में रिकॉर्डेड देखे वो सब कमेंट ज़रूर करें, ओके? क्योंकि आपके जो कमेंट्स हैं वही बताते हैं कि भाई क्या समस्या चल रही है आपके साथ। हाँ ओके। आदरणीय मैम जी, सभी मित्रों को मेरा प्रणाम, सभी को प्रणाम, गुड इवनिंग, नमस्कार। जल्दी से मैंने ले लिया सबके नमस्कार। अब क्लास को करते हैं स्टार्ट, ओके? ठीक है, लिंक शेयर कर दिया है, फटाफट से आ ही गए हैं सब। कैसे हो आप सभी? कितनी भारी मात्रा में सभी स्टूडेंट आए, बहुत अच्छा लगा भाई आप सबको देख के। आप सब कैसे हो एक बार जल्दी से बताओ। और आ, कैसा लग रहा है कि मैं इतने दिनों के बाद, इतने महीनों के बाद दोबारा से आपके सामने इस तरीके से लाइव आई हूँ पढ़ाने। I am from Karauli, okay.
मैडम जी मैं आपकी आज फर्स्ट क्लास ले रहा हूँ। ओके, फर्स्ट क्लास ले लोगे तो आप फिर मेरी सारी क्लासेस लेंगे, ये मुझे पूरा यकीन है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। हम पढ़ेंगे teaching aptitude, और teaching aptitude को पढ़ने से पहले आपको ये मालूम होना चाहिए कि इसका कौन-कौन सा ऐसा टॉपिक है जो हमें पढ़ना है। ठीक है, वैसे मैं इसके बारे में पहले डिटेल में बता चुकी हूँ, लेकिन ये टॉपिक है जिनके ऊपर हम बातचीत यहाँ पे करने वाले हैं। और सिर्फ आज की क्लास में ही teaching aptitude खत्म नहीं होगा, हम रेगुलर इसकी क्लास लाएंगे शाम को नौ बजे, पहले ही आपको मिल जाएगा लिंक उसका। आज पहली क्लास थी तो थोड़ी सी दिक्कत हो गई। तो देखिए, ये सब मैं पहले सिलेबस एक्सप्लेन कर चुकी हूँ आपके सामने, लेकिन फिर भी जल्दी जल्दी एक बार और मैं यहाँ पे आपके सामने बता देती हूँ कि क्या क्या हम पढ़ने वाले हैं। ओके, देखिए, शिक्षण, सबसे पहले तो शिक्षण अभिवृद्धि की जब बात आती है, शिक्षण अभिक्षमता की जब बात आती है, तो शिक्षण का मतलब क्या होता है? आप सब कहेंगे सीखना। ठीक है, हाँ, एक तरीके से आप सही कह रहे हैं कि शिक्षण का अर्थ सीखना होता है, लेकिन कैसे सीखना, इसके बहुत अलग अलग रूप है जो हमारे सामने आएंगे। अब हम अपने टाइम को बिल्कुल खराब नहीं करेंगे, स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। ये सिलेबस तो मैं आपको सिलेबस वाले वीडियो दी थी ना मैंने पेपर वन की, उसमें मैंने एक्सप्लेन कर दिया था आपके सामने। तो अभी हम अपनी क्लास को करते हैं स्टार्ट। ओके, तो दोस्तों आज हम स्टार्ट कर रहे हैं शिक्षण की प्रकृति, शिक्षण के उद्देश्य, शिक्षण की विशेषताएं, और इसके साथ साथ हम पढ़ेंगे कि शिक्षण की आधारभूत आवश्यकताएं क्या होती है, क्यों हम शिक्षण करते हैं, क्या ऐसी आवश्यकता आन पड़ी कि हमें शिक्षा का सहारा लेना पड़ा। ठीक है, क्यों हम शिक्षा ग्रहण करते हैं, क्यों हम हमारे जो छोटे छोटे बच्चे उनको पढ़ाते हैं, स्कूल भेजते हैं, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। तो देखिए, शिक्षण के किताबी लैंग्वेज को पढ़ाने से पहले, जैसा कि मैं हमेशा आपको बताती हूँ कि मैं व्यवहारिक तरीके से आपको कुछ समझाना चाहती हूँ। इधर आइए। एक तो बात होती है शिक्षण की, ठीक है। पहले ये शिक्षण कैसे हुआ करता था? पहले एक पेड़ के नीचे गुरुजी यहाँ पे बैठ जाते थे और यहाँ पर बैठकर इनके जो चेले थे, मतलब इनके जो शिष्य थे, वो इनके सामने बैठकर जो गुरुजी बोलते थे उसको चुपचाप ये सुनकर शिक्षा ग्रहण करते थे। ठीक है, तो पहले शिक्षण की जो प्रकृति थी वो कैसी थी कि यहाँ पर केंद्र में जो शिक्षा का त्रिभुज आपका माना जाता है, इसके केंद्र में पहले कौन बैठा हुआ था दोस्तों? पहले आपका टीचर बैठा हुआ था, आपका जो अध्यापक है वो पहले शिक्षा के केंद्र में बैठा हुआ था। लेकिन आज ऐसा नहीं है, आज इसकी प्रकृति, इसका रूप, इसका स्वरूप बदल चुका है। पहले ये शिक्षा केंद्र में बैठा था, लेकिन अब बच्चों ने कहा टीचर आप बहुत बैठ लिए केंद्र में, अब आप हटो। क्यों? देखो यहाँ पे समझने की बात ये है, ये सिर्फ समझाने के लिए बोल रही हूँ। विद्यार्थियों ने कहा कि गुरुजी आप केंद्र में बहुत बैठ लिए, अब आप हटो। क्यों? उन्होंने कहा क्यों?
तो विद्यार्थी ने कहा कि शिक्षा हमारे लिए है और शिक्षा हमारे अनुसार होनी चाहिए और शिक्षा हमारे ही लिए होनी चाहिए। कितनी बड़ी बात उसने कही। और आधुनिक शिक्षा प्रणाली में शिक्षा के जो केंद्र है, शिक्षा का जो त्रिभुज है, उसके बीच में कौन बैठ गया? छात्र बैठ गया है। और आपका चाहे नेट का एग्जाम हो, चाहे सी टेट का एग्जाम हो, चाहे टीजीटी पीजीटी जो भी एग्जाम हो, उसमें ये क्वेश्चन नॉर्मल सा क्वेश्चन है, ये आता है कई बार। तो ये देखो, किताबी लैंग्वेज को पढ़ने से पहले मैं हमेशा वही कहूँगी कि व्यवहारिक तरीके से चीज़ों को समझे। ओके, तो पहले जो शिक्षा प्रणाली थी उसमें गुरुदेव जी सुनाया करते थे मुंह जबानी और उसके छात्र सुन लेते थे और ज्ञान को बिल्कुल ग्रहण कर लेते थे, मतलब रट्टा लगा करके, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं है, आपको चीज़ों को रटना नहीं है। अगर मैं आपसे कहूँ कि जैसी बुक में लिखे वैसे ही हुबहू सुनाओ, तो हो सकता है कि मैं तो बिल्कुल ना सुना पाऊँ, <laughs> हो सकता है कोई सुना दे। तो आपको रट्टा नहीं लगाना, रट्टू तोता बिल्कुल नहीं बनना, आपको समझना है चीज़ों को, उनके अर्थ को समझना है, आपको समझदार बनना है। ओके, तो आइए अब चलते हैं हम किताबी लैंग्वेज की तरफ। क्या कहती हैं किताबें आपकी? शिक्षण के अर्थ के बारे में हम अभी डिस्कशन कर रहे हैं। शिक्षण मानवीय मूल्यों के विकास पर बल देता है। अब ये लाइन पढ़ ली, क्या आपको समझ में आया इसका मतलब क्या है? शिक्षण मानवीय मूल्यों के विकास पर बल देता है। पहले के जमाने में जब शिक्षा इतनी नहीं थी, हर घर तक, हर ढानी तक, हर गांव तक शिक्षा नहीं पहुंची थी, तब भी लोगों के जो मानवीय मूल्य थे वो यहाँ पर थे। और आज जब शिक्षा आ, मतलब हमारे देश विदेश तक, हर दायरे में, हर कोने तक पहुंची हुई है, तब भी मानवीय मूल्य यहाँ पर है। अब आप सोचो शिक्षा की आवश्यकता क्यों पड़ी? शिक्षा की आवश्यकता इसलिए पड़ी क्योंकि जो मानव है वो अपने मानवीय मूल्यों को खोते जा रहे हैं, ठीक है। जो उनके अंदर इंसानियत है वो इंसानियत गायब होती जा रही है, इसीलिए शिक्षा को दोबारा से बहुत अच्छे तरीके से समाज के बीच में लाया गया है। तो शिक्षण मानवीय मूल्यों के विकास पर जोर देता है। क्यों? क्योंकि देखो, आप पीएचडी कर लो, आप डॉक्टर बन जाओ, आप वकील बन जाओ, आप एक राजनेता बन जाओ, लेकिन बनने के बाद करना क्या है? एक समाज में आना है और उस समाज में अलग अलग अपने किरदार निभाने हैं, ठीक है। जैसे एक मूवी चलती है, उसमें कोई नेगेटिव पॉजिटिव हर तरीके का अपना रोल प्ले करता है। वैसे ही चाहे आप जो भी जॉब लगो, उस जॉब से जो सैलरी मिलती है उससे आपका गुजारा होता है, लेकिन आप अपनी अपनी भूमिका वहाँ पे निभाते हो। तो कहने का मतलब यही है यहाँ पे कि शिक्षण मानवीय मूल्यों, मानव के अंदर जो उसके गुण होते हैं, इंसानियत होती है, उसके विकास पर जोर देने के लिए शिक्षण प्रक्रिया में मतलब इसका महत्वपूर्ण योगदान है, क्योंकि ये एक सामाजिक प्रक्रिया है। सामाजिक प्रक्रिया क्यों है? सामाजिक प्रक्रिया इसलिए है क्योंकि ये समाज में रहकर समाज के बीच में की जाती है, कहीं जंगल में जाकर नहीं की जाती। अच्छा, पहले शिक्षा का अर्थ क्या था आपको अभी यहाँ पे याद आया होगा। पहले जो राजा महाराजा थे वो क्या करते थे, जब वो अपना राज्य काज अपने बेटे को सौंप कर और अपनी जो पत्नी थी उनके साथ जंगल को जाकर और वहाँ पर भगवान की तपस्या करते थे और मोक्ष की प्राप्ति करने के लिए, और उसी को शिक्षा एक तरीके से वो मानते थे। ऐसा भी था, गुरुकुल में भी बच्चों को शिक्षा दिलाते थे, वो भी है। तो समाज में होती है, इसलिए सामाजिक प्रक्रिया है। शिक्षण में सबसे महत्वपूर्ण तत्व क्या होता है? शिक्षक होता है और विद्यार्थी होता है। लेकिन अब एक चीज को यहाँ पे समझने का प्रयास करना, ठीक है। मैं आपके कमेंट देखूंगी, आप ये मत सोचो कि मैम कमेंट नहीं देख रही, क्योंकि अगर वो देखूंगी तो फिर वही देखती रह जाऊंगी। आप एक चीज को यहाँ पर समझने का प्रयास करें, इधर आए, देखो आप मुझे ये बताओ, ये आपका जो त्रिभुज बना हुआ है इसकी ये तीनों लाइनें, अगर इन तीनों लाइनों को मैं इस तरीके से रख दूं, क्या तो आप इन तीनों लाइनों को त्रिभुज कहेंगे? तो आप कहेंगे नहीं मैम कैसे कह देंगे, ये तीनों तो एक साथ खड़ी हुई है। हाँ बिल्कुल सही कहा आपने। तो यहाँ पे हम ये कहेंगे कि ये वाला जो छोर है यहाँ पे कौन है, यहाँ पे मान लो कि छात्र है, ठीक है, और यहाँ पे कौन है, यहाँ पे आपका अध्यापक है, ठीक है। कौन है यहाँ पे, यहाँ पे आपका अध्यापक है, मतलब आपका टीचर है, ओके। और इस छोर पर कौन है, आपका पाठ्यक्रम, ठीक है। अब समझने का प्रयास ये करिए दोस्तों कि आप ये बताओ कि यहाँ पर अगर इन तीनों में से एक भी चीज़ ना हो तो क्या आपकी पढ़ाई हो पाएगी? मैं ये कहूँ कि ये सामने मेरे स्लाइड नहीं हो और मैं आपको ऐसे ही पढ़ाती रहूँ पढ़ाती रहूँ, बोलती रहूँ बोलती रहूँ, तो आप बोर होके आप सोचोगे अरे मैम क्या कर रहे हैं, चलो यहाँ से, ठीक है। दस मिनट बाद, पंद्रह मिनट बाद, आधे घंटे बाद अपने आप चले जाओगे आप, ठीक है, नहीं शिक्षा ग्रहण कर पाओगे। हाँ मैं मान लो टीचर हूँ, मेरे सामने एक भी बच्चा नहीं हो तो क्या मैं पढ़ा पाऊंगी? नहीं, बिल्कुल नहीं। हाँ एक छात्र है, वो पढ़ रहा है, पढ़ते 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 कोई शब्द ऐसा आया कि संज्ञानात्मक, अब वो अटक गया, अब उसका आगे पढ़ने का ही मन नहीं हो रहा, तो उसे किसकी सहायता चाहिए? उसकी किताब की या उसे टीचर की सहायता चाहिए? चाहिए ना। तो इसी तरीके से ये जो शिक्षा का त्रिभुज बनता है ना, इसके एक भी किनारे को अगर वहां से हटा देंगे तो शिक्षण प्रक्रिया बाधित हो जाएगी। इसीलिए समझने की चेष्टा करें कि यहाँ पर छात्र की, अध्यापक की और पाठ्यक्रम की तीनों की अहम भूमिका होती है। ये तीनों ही मिलकर यहाँ पे इस त्रिभुज को बनाते हैं, ठीक है। तो देखिए शिक्षक और विद्यार्थी के मध्य जो प्रत्यक्ष वार्तालाप होता है, प्रत्यक्ष मतलब सामने जो बातचीत होती है, जो वार्तालाप होता है, ठीक है, उसकी अहम भूमिका होती है, वो बहुत महत्वपूर्ण तत्व होता है। क्योंकि आप जब एक चीज से, जैसे मैं अभी पढ़ा रही हूँ, पता नहीं आप कहाँ किस तरीके से किस कंडीशन में पढ़ रहे हो, इस क्लास को देख रहे हो, लेकिन हाँ इतना जरूर है कि आपको ये फील हो रहा होगा मैम सिर्फ मुझे पढ़ा रही है, मैम सिर्फ मेरी तरफ देख रही है, मुझे टारगेट कर रही है। क्योंकि ऑनलाइन एजुकेशन में ऐसा फील होता है, जब मैं लीड लगा के मैं खुद क्लासेस देखती थी ना, तो मुझे भी ऐसा लगता कि सर का ध्यान सिर्फ मेरे ऊपर है। जब हर बच्चे को ये लगता है, इसका मतलब वो बहुत अच्छे तरीके से कनेक्ट कर पाता है। और जब आप क्लास लो तो मैं कहूँगी कि लीड लगा के अच्छे से लो ताकि आपको बाहर की आवाज़ नहीं आए।
ओके, आगे चले तो आइए। शिक्षण कोई मौलिक अवधारणा नहीं है, ठीक है, शिक्षण कोई ऐसी मौलिक अवधारणा नहीं है, क्योंकि इसमें तो आप सामाजिक चीज़ों के ऊपर और मानवीय कारकों के ऊपर ज़्यादा ध्यान देते हो, और गतिशील, गतिशील का मतलब है जो हमेशा चलती रहे, ठीक है, एवं इस चीज़ को ये बहुत प्रभावित करती है, गतिशील होती है, वही चीज़ आगे पॉजिटिव आंसर देती है, पॉजिटिव उसका वो निकलता है रिजल्ट। इस प्रक्रिया के, प्रक्रिया के अंतर्गत हम औपचारिक और अनौपचारिक रूप में सीखने के अनुभवों को पढ़ेंगे आगे। औपचारिक और अनौपचारिक, इसके ऊपर काफी डिस्कशन करेंगे अभी आगे जाके, टॉपिक आएगा बड़ा, ठीक है। शिक्षण को हमारे समाज में बदलाव लाने का एक विद्यालय उपकरण का, ये काफी इंपॉर्टेंट है। शिक्षण एक उपकरण के रूप में है और उपकरण कैसा है, विद्यालय उपकरण, जो हमारे समाज में बदलाव ला सकता है, हमारे समाज में परिवर्तन ला सकता है, एक तरीके की क्रांति ला सकता है, ठीक है, बहुत पॉजिटिव वे में। इसीलिए कहा है कि शिक्षण हमारे समाज में बदलाव लाने का एक उपकरण है, विद्यालय उपकरण, ठीक है। कितनी अच्छी बात यहाँ पे कही गई है। एक बार मैं देख लेती हूँ आप क्या कह रहे हो, आपके कमेंट देखती हूँ, ठीक है, उसके बाद आगे चलते। क्लास का नोटिफिकेशन आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, pulki world चैनल पे। क्या कह रहे हो, किसी को कोई समस्या है? Thank you so much <laughs> thank you so much कि अच्छे से आपके समझ में आ रही है चीज़ें। और किसी को देखो कोई भी दिक्कत है, कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है तो आप पूछ लीजिए, ओके। आइए आगे चलते हैं। आगे देखो औपचारिक अनौपचारिक की मैं बात कर रही थी, एक बार छोटे से तौर पे मैं आपको बता देती हूँ कि औपचारिक अनौपचारिक क्या होता है। औपचारिक का मतलब ये है कि निर्धारित स्थान पर निर्धारित इंसान के द्वारा एक निर्धारित समय पर एक निर्धारित स्थान पर जब कोई काम किया जाता है तो वो है औपचारिक, ठीक है। कभी-कभी हम अपने दोस्तों से मिलते हैं तो वो कभी-कभी कहते हैं कि ज़्यादा औपचारिकताएं मत करें। जैसे हम बोलते हैं कि चाय पियो, नाश्ता करो, पानी पियो, ऐसे हमारे दोस्त आते हैं तो वो कहते हैं ज़्यादा औपचारिकताएं मत करो, दोस्ती में सब चलता है, है ना। तो औपचारिक का मतलब होता है फिक्स टाइम पर फिक्स जगह फिक्स इंसान के द्वारा कोई फिक्स गतिविधि की जाती है, उसको आप औपचारिक बोलेंगे। जैसे कि मान लो कि आप टेंथ क्लास में पढ़ाती हैं, जैसे कि मान लो कि मैं टेंथ क्लास में पढ़ाने जा रही हूँ, एक दिन पहले ही मैं बच्चों को बोल देती हूँ कि कल मैं ये चैप्टर पढ़ाने वाली हूँ, आप इंग्लिश की बुक लेके आना। और आपको पता है कि पहले कालांश में मेरी क्लास होती है, मतलब वो टाइम भी फिक्स है और बच्चों को पता है कि इंग्लिश कौन पढ़ाएगी, पूजा मैम पढ़ाएगी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें पहले से निर्धारित है और कहाँ पे होगा ये पूरी प्रक्रिया होगी कहाँ पे, स्कूल में। तो ये क्या हो गई, ये औपचारिक गतिविधि हो गई। ठीक इसके विपरीत अनौपचारिक की तरफ चलते हैं तो उसमें ये है कि कहीं भी कभी भी किसी भी इंसान के द्वारा किसी भी समय कोई गतिविधि होती है तो वो कहलाती है अनौपचारिक गतिविधि। क्या आपको औपचारिक और अनौपचारिक दोनों चीजें समझ में आई? बताइए एक बार कमेंट करके।
विद्यालय उपकरण का मतलब क्या है आशीष कह रहे, उपकरण देखो किसी, जैसे कि ये है तो इसको भी मैं उपकरण कह सकती हूँ, इसको भी, तो उसी तरीके से शिक्षा एक ऐसी चीज है जो विद्यालय में रह के शुरुआत में वहां से अर्जित की जाती है, तो उसको संज्ञा दी गई है विद्यालय उपकरण की। उसका आपको विस्तार से उसका मतलब नहीं समझना है, ठीक है। ओके, आइए आगे। ये दोनों समझ में आया आपके, औपचारिक और अनौपचारिक, बताना कमेंट करके। ओके, आइए, वर्तमान शैक्षिक परिवेश में शिक्षण का उद्देश्य सिर्फ रटना, ये देखो सिर्फ रटना और बलपूर्वक ज्ञान को मस्तिष्क में बिठाना नहीं है। आपको मैं बता दूं बलपूर्वक का मतलब क्या है, यहाँ पे यहाँ से क्वेश्चन आया, स्टार लगा लो, इस लाइन के ऊपर स्टार लगा लो, क्योंकि नेट जेआरएफ के एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आया है। और क्वेश्चन क्या आया कि एक ऐसा शिक्षक जो बलपूर्वक अपने छात्रों को कोई चीज समझाता है या कोई काम उनसे करवाता है तो वो शिक्षक कैसा है, ठीक है। वहां पे काफी सारे ऑप्शन थे, ऑप्शन उलझाने वाले थे, इस तरीके का भी क्वेश्चन था। एक ऐसा था कि निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है, वहां पे भी ये था कि बच्चों को बलपूर्वक पढ़ाना, कोई पढ़ नहीं रहा तो उसको क्लास से बाहर कर देना, ठीक है, इस तरीके से वहां पे ऑप्शन थे। तो दोस्तों आज की शिक्षा पद्धति, मैंने पहले भी कहा कि रट्टू तोता बनाने के ऊपर जोर नहीं देती, रटने के ऊपर जोर नहीं देती, जबरदस्ती चीजों को रट कर दिमाग में बिठा लेने के ऊपर जोर नहीं देती। आज की शिक्षा पद्धति कहती है कि आप समझे, आप समझदार बने, आप चीजों के वास्तविक अर्थ को समझने का प्रयास करें, क्योंकि क्वेश्चन हूबहू लैंग्वेज में कभी नहीं आता, आज तक भी नहीं आया ना आएगा। तो आपको उसका अर्थ समझना है और समझकर वहां पे आंसर करना है, ठीक है। तो ये जो पॉइंट है ये काफी महत्वपूर्ण है। बल्कि शिक्षा कैसी है, विद्यार्थियों में अधिगम करके सीखने की गतिशीलता लाना है। अच्छा, एक नया शब्द आया यहाँ पे, क्या? अधिगम। क्या आप अधिगम का अर्थ जानते हैं? अगर आप अधिगम का अर्थ जानते हैं तो जल्दी से कमेंट करके मुझे बताएं कि क्या है अधिगम का अर्थ, फटाफट से, फिर मैं आपको समझाने वाली हूँ इसको बहुत ज्यादा डिटेल में, क्योंकि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं और बहुत सारे ऐसे टीचर्स भी हैं जो अधिगम के लिए बोलते हैं कि सीखना, लेकिन उससे भी बढ़कर इसका अर्थ है, तो वो मैं आपको समझाती हूँ। लेकिन पहले आप कमेंट करके बताएं कि आपको समझ में आया क्या, बताइए जल्दी से।
सीखना, लर्निंग। राधे राधे जितेंद्र, कैसे हो आप? राधे राधे सभी को। सीखना होता है मैम, बिल्कुल आप कह रहे हो, यस मैम, यस मैम। और बताइए हिंदी से कौन कौन है यहाँ पर? सब ज़्यादातर जो स्टूडेंट है वो मेरे पुराने हैं, कुछ नए जुड़े होंगे। अधिगम है जीवन पर्यंत चलता रहता है। ओके, सुनाते रहे, बहुत अच्छी मात्रा में स्टूडेंट जुड़े। अब देखो यहाँ पे एक चीज़ को ऐड करना चाहूँगी कि जब आप पढ़ना स्टार्ट करते हैं तो बहुत ज़ोर शोर से पढ़ते हैं, लेकिन धीरे धीरे आप डाउन होते जाते हैं। आज जितने स्टूडेंट हैं कल आपको क्लास में नहीं दिखेंगे, ये नोट कर लेना आप, क्योंकि शुरुआत में ऐसा होता है कि आप बहुत ज़्यादा वो रहते हो, बस करना है करना है करना है लगे रहते हो, बाद में धीरे धीरे नॉर्मल लगता है आपको सब कुछ। तो देखिए आप में से मुझे किसी का आंसर ऐसा लगा नहीं कि जो मुझे लगे कि हाँ वाह क्या आंसर, मतलब क्या उत्तर दिया है। सीखना, जानना, लर्न करना, और ये जीवन पर्यंत चलता रहता है। हाँ, ये कमेंट अच्छा लगा कि जीवन पर्यंत चलता रहता है। ओके, देखो अब मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ समझाना चाहती हूँ, ठीक है, और आप उसको समझिएगा ध्यान से। तो देखिए इधर समझाती हूँ मैं आपको यहाँ पे। मान लो कि ये मैं हूँ, ठीक है, ये मैं हूँ, और ये मान लो कि ये कौन है, ये मेरी दादी जी है, ठीक है, ये मैं हूँ और ये मेरी दादी जी है। अब दोनों में अंतर देखना आप, ठीक है। ओके, मैं क्या कर रही हूँ, मैंने हायर एजुकेशन प्राप्त कर ली है, ठीक है, नेट जेआरएफ कर लिया है, पढ़ा रही हूँ, पढ़ रही हूँ, सब कुछ कर रही हूँ। और मेरी दादी जी ने कभी स्कूल जाकर नहीं देखा, ठीक है, कभी स्कूल नहीं गई है। अब देखना आप इस चीज़ को समझना यहाँ पे। ओके, तो मैं क्या कर रही हूँ, मैं सीख रही हूँ, ठीक है, मैं सीख रही हूँ और मैंने क्या किया, शिक्षण प्राप्त कर लिया है किसी चीज़ को आ, किस तरीके से मतलब उसके अर्थ को समझा जाए। जैसे मैं आपसे कहूँ नेट के क्या फ़ायदे, पीएचडी के क्या फ़ायदे हैं, ये सब करने से क्या होगा, और दादी क्या कहेंगे कि भाई मुझे ये सब पता नहीं क्या फ़ायदे क्या नहीं है, लेकिन मुझे ये पता है कि ये सब पढ़ के एक अच्छी बढ़िया नौकरी लग गई है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे देखो, जब ये किसी काम को करते थे तो क्या ये स्कूल जाके सीखते थे कि मतलब भैंस का दूध कैसे निकाले, खेती कैसे करे, कुएं से पानी कैसे निकाले, कुआं कैसे खोदे, क्या इन्होंने ये सारी चीज़ें किसी स्कूल में जाके प्राप्त की है? तो आप कहेंगे कि नहीं। और पहले की जो महिलाएं थी गांव में, अभी भी जो महिलाएं हैं वो सब तैरना जान, जानती है, सारे काम जानती है, वो पहाड़ों पे चढ़ना, तैरना, ये सारे काम उनको आते हैं, सारी गतिविधि आती है। लेकिन आजकल के जो हमारे जनरेशन के बच्चे जो हमसे छोटे, वो सब क्या करते हैं, वो सब तैरना, मतलब उनको अगर तैरना है तो फीस देंगे चार पाँच हज़ार रुपये और वहाँ जाकर फिर सीखेंगे, फिर भी परफेक्ट नहीं होंगे, ठीक है। तो जो दादी जी करती थी वो क्या था, वो अधिगम था, वो चीज़ों को कर करके सीखती थी। मान लो उन्होंने सबसे पहले कोई काम स्टार्ट किया होगा, उनसे नहीं हुआ होगा, फिर उन्होंने बार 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 उस काम को किया होगा और वो परफेक्ट हो गई उस काम में, तो मतलब उनको उस चीज़ का अधिगम था। और हम क्या करते हैं, यूट्यूब पे सर्च कर लेंगे, फीस दे देंगे और जाकर सीखेंगे किसी स्कूल में, किसी इंस्टीट्यूट में, किसी टीचर के यहाँ कि भाई कार कैसे चलाए, जैसे मैंने <laughs> सीखा था, भाई दूध कैसे निकाले भैंस का, ठीक है, या कोई भी एक्स वाई जेड। मैं समझाने का मेरा प्रयास सिर्फ ये है कि जब आप किसी चीज़ को स्कूल में, किसी इंस्टीट्यूट में, विद्यालय में कहीं जा कर के आ, सीखते हो तो वो शिक्षण की श्रेणी में आता है। लेकिन जब किसी काम को आप व्यवहारिक तरीके से बार बार करते हो, ठीक है, उस काम को आप करते हो और कर करके उस काम को जब सीखते हो तो वो अधिगम की श्रेणी में आता है। और अधिगम कभी खत्म होने वाली प्रक्रिया नहीं है, ये ताउम्र चलने वाली प्रक्रिया है, जीवन भर चलने वाली प्रक्रिया है। आप यहाँ पे समझना, क्लास में चाहे मैं कम कंटेंट आपको दिखाऊंगी लेकिन समझाऊंगी ज़्यादा। तो अधिगम एक ऐसी प्रक्रिया है जो मरते दम तक चलती है, क्योंकि इंसान कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ हमेशा चीज़ों को देखकर अनुभव करके उनसे सीखता रहता है। लेकिन शिक्षण जो स्कूल में कॉलेज में प्राप्त किया जाता है वो एक टाइम पे जाके रुक जाता है, ठीक है, वो जीवन पर्यंत नहीं चलता। तो शिक्षण में और अधिगम में इसी तरीके से जमीन आसमान का अंतर है, ये दोनों चीजें अलग है। तो शिक्षण, ये अधिगम है, इस अधिगम का अर्थ क्या है? आप मुझे अधिगम का अर्थ बताएंगे? आप कहेंगे व्यवहारिक तरीके से सीखना, हाँ, या क्या कहेंगे व्यवहार में परिवर्तन करना, या फिर आप क्या कहेंगे कि चीजों को व्यवहार में ढालकर फिर परिवर्तन करना, ठीक है, ये है अधिगम का अर्थ। तो बिल्कुल सही कहा आपने, यही है अधिगम का अर्थ। आगे देखिए, शिक्षण में मुख्यतः तीन पक्ष होते हैं और उन तीन पक्षों को मैं पहले भी समझा चुकी हूँ, लेकिन बार बार हम समझेंगे ताकि यहीं पर चीजें हमारे समझ में आ जाए। तो देखिए तीन पक्ष कौन कौन से, एक है आपका शिक्षक, दूसरा है आपका विद्यार्थी और तीसरा है आपका पाठ्यक्रम, जो मैंने आपको त्रिभुज के माध्यम से अभी समझाए थे। और ये तीनों क्या एक दूसरे से अलग अलग बैठे रहते हैं? तो आप कहेंगे नहीं मैम, बिल्कुल भी अलग अलग नहीं होते, तीनों एक दूसरे से ऐसे जुड़े होते हैं कि ये बिल्कुल भी एक दूसरे से अलग नहीं होते। जैसे मैं कहूंगी कि आप मेरे से जुड़े हुए हैं, मैं आपसे जुड़ी हुई हूँ, और ये पीपीटी, ये पाठ्यक्रम हमारे से जुड़ा हुआ है, और ऐसे करके हमने यहाँ पर शिक्षण का एक त्रिभुज बना रखा है, ठीक है। तो ये तीन पक्ष है, शिक्षक, विद्यार्थी और पाठ्यक्रम, ठीक है। शिक्षण की विद्यार्थी नवीन ज्ञान अर्जित करने में सफल होता है, किसके माध्यम से? शिक्षक के माध्यम से और पाठ्यक्रम के माध्यम से। तो यहाँ पे कुछ परिभाषा है, क्लार्क और ये स्मिथ क्या कहते हैं कि विद्यार्थी के व्यवहारिक परिवर्तन लाने के लिए दी जाने वाली प्रक्रिया ही शिक्षण है।
देखो ये क्या कह रहे हैं, व्यवहारिक परिवर्तन का मतलब यहाँ पे क्या हो गया, अधिगम। ठीक है, तो ये कह रहे हैं कि जो शिक्षार्थी है, जो सीखने आया है, उसके अंदर व्यवहारिक परिवर्तन लाना, उसके व्यवहार में परिवर्तन लाना, उसके जीवनचर्या में, उसके रहन सहन में, उसके खुद के वास्तविक जीवन में परिवर्तन लाना, उसके व्यवहार को परिवर्तित करना, ठीक है, ये क्या है, यही शिक्षण है, ये परिभाषा दे रहे हैं। इसके बाद स्मिथ कहते हैं कि अधिगम को अभिप्रेरित करने वाली जो प्रक्रिया है ना, वो शिक्षण है। तो ये इन्होंने परिभाषाएं दी है। हालांकि आजकल परिभाषाएं पूछी नहीं जाती, लेकिन फिर भी कथन निष्कर्ष वाले क्वेश्चन आते हैं ना, वहां पे इस तरीके की लाइन आपको देखने को मिल जाती है कभी कभी। तो आप में से कोई भी एक स्टूडेंट ऐसा है जिसके एक भी शब्द समझ में नहीं आया तो कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है, बिल्कुल पूछे। हिंदी की क्लास भी लेंगे, हिंदी तो मैंने बहुत पढ़ाई है, कम से कम 500 वीडियोज आपको हिंदी की दे दी है यहाँ पे, लेकिन अब मैं पेपर वन पढ़ाऊंगी, क्योंकि पेपर वन के लिए मुझे यहाँ भी अनअकैडमी पे सब जगह मतलब सारे स्टूडेंट कहते हैं कि मैम मतलब आप बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, तो मुझे लगता है कि ज़्यादातर विद्यार्थियों को मिलना चाहिए ये सब। हाँ, ये आज पहली क्लास है, ये पार्ट वन है। कामना कह रही है कि सब लाइक कर दो। मैं आपको बताऊं कामना, शायद आप लाइव में पहली बार जुड़े, मैं अपने इस चैनल पर कभी नहीं कहती कि आप लाइक करो, आप सब्सक्राइब करो, आप ये करो, कभी नहीं कहती। जो स्टूडेंट शुरू से मेरे साथ जुड़े ना वो जानते हैं, क्योंकि ये मेरा चैनल है, इसको मैं जैसे चाहूँ जिस तरीके से चाहूँ मैनेज कर सकती हूँ। और किसी चीज़ को कहकर करवाना मुझे लगता है कि ठीक नहीं, किसी का मन है तो कर ले, वरना नहीं करे, क्योंकि उससे कुछ होने वाला होता नहीं है। हाँ, जब दूसरे प्लेटफॉर्म पर पढ़ाते हैं तो वहाँ पर कुछ कंडीशन होती है, कुछ रूल रेगुलेशन होते हैं जो फॉलो करने होते हैं, वरना यहाँ पे मैंने कभी नहीं कहा कि भाई ये करे वो करे। आपकी इच्छा है, आप करें ना करें, बस आपको कोई समस्या है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो यहाँ तक सब समझ में आ गया क्या? यहाँ पे सभी के समझ में आ गया इतना सब कुछ? आगे चले? हाँ, ये है समझने वाली चीज। आ जाइए जल्दी से। मेरी प्यारी सी सुंदर सी पुलकी मैम, मेरा नमस्ते स्वीकार कीजिए। बिल्कुल आपका नमस्ते स्वीकार कर लिया है मैंने। जितेंद्र कह रहे हैं मतलब शिक्षण का औपचारिक साधन जो एक निश्चित समय तक चलता है और एक समय के बाद रुक जाता है, ये शिक्षण और शिक्षक का अनौपचारिक साधन अर्थात व्यवहारिक माध्यम से ज्ञान प्राप्त करना अधिगम है जो जीवन पर्यंत चलता है। हाँ, आपने जो बात कही उसका मतलब ये है कि जब आप एक चीज़ को बहुत बार पढ़ लेते हो, बहुत बार समझ लेते हो, तो आप अलग-अलग तरीके से खुद भी उसकी अवधारणा क्रिएट करने लगते हो। हम इतने अलग-अलग तरीके के उदाहरण कैसे देने लगते हैं, क्योंकि इतनी बार पढ़ाया हुआ होता है कि उस चीज़ को वहाँ से वहाँ पर लिंक कर देते हैं।
वैसे ही आपने औपचारिक को शिक्षण से और अनौपचारिक को अधिगम से लिंक कर दिया और बिल्कुल करेक्ट आपने सही कहा। इसी तरीके से आप वृद्धि को शिक्षण से और विकास को अधिगम से लिंक कर सकते हैं। जैसे आपने औपचारिक को शिक्षण से किया, अनौपचारिक को अधिगम से किया, वैसे ही आप विका वृद्धि को शिक्षण से कनेक्ट कर सकते हैं और विकास को आप अधिगम से कनेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि वृद्धि एक समय पर जाकर रुक जाती है लेकिन विकास जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। और यहाँ से भी क्वेश्चन आया है। तो आइए जरा, ये जो यहाँ पे बना हुआ है, इससे इसका कहने का मतलब ये है दोस्तों कि यहाँ पे एन एल पेज एक महोदय है, ठीक है, एक बड़े मनोवैज्ञानिक है, और ये क्या कहते हैं, ये कहते हैं कि शिक्षण है ना, ये कला और विज्ञान दोनों है। अच्छा मुझे ये बताना, कला और विज्ञान का मतलब क्या है? आप कहेंगे मैम कितनी पागल हो गई है, कुछ भी पूछी जा रही है। तो देखिए, कला का मतलब आप समझते होंगे कि मैम आर्ट्स, ठीक है। कला एक मतलब ऐसे है कि साइंस जहाँ पे चीज़ों की क्रमबद्धता आपको बताती है, चीज़ों की वस्तुनिष्ठता आपको बताती है, वही कला आपके अंदर के गुण, आपके हुनर, आपके टैलेंट को उस क्रमबद्धता से, उस वस्तुनिष्ठता से जोड़ने का काम करती है। तो एन एल पेज ने कितनी बड़ी बात कह दी कि जो सीखना होता है ना, शिक्षण, वो कला भी है और वो विज्ञान भी है। इसके अंदर गुण भी है और इसके अंदर एक सिस्टमेटिक तरीका भी है, इसके अंदर वस्तुनिष्ठता और विश्वसनीयता भी है। कहने का मतलब उनका ये है, कला और विज्ञान का मतलब यहाँ पे ये है। और आप कई बार आपने देखा होगा कि आपने देखा होगा कि मनोविज्ञान, कला और विज्ञान दोनों हैं, ठीक है। उसी तरीके से आपने बहुत सारे ऐसे टॉपिक है कि संचार, कला और विज्ञान दोनों हैं, ठीक है। और भी एक दो शब्द है वहाँ पे इस तरीके के, अनुसंधान के लिए भी ये कहा जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ये दोनों चीज़ें होती है, उस वजह से। तो देखिए, इन्होंने जब कहा है कि कला और विज्ञान दोनों हैं क्या, शिक्षण, ठीक है, तो ये बहुत बड़ी बात है। ये छोटी सी आपको लग रही है लेकिन बहुत बड़ी है। कला का अर्थ यहाँ पे क्या है, अनुभवों पर आधारित होता है। अनुभव का मतलब ये, किसी के देखो, किसी के अंदर जो टैलेंट होता है, किसी के अंदर जो हुनर होता है, किसी के अंदर जो रुचि होती है, वो धीरे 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 उसी तरीके के अनुभव बटोरता है और वो उसी तरीके के अनुभवों को यहाँ पे कला का रूप दे दिया गया है। उसी तरीके से हम विज्ञान की बात करें तो विज्ञान एक सिस्टमेटिक तरीके से काम करने के ऊपर जोर देती है, ठीक है। और एक क्रमबद्धता में देखो, क्रमबद्धता, विश्वसनीयता, वस्तुनिष्ठता, जहाँ पे भी साइंस आ जाए, जहाँ पे भी विज्ञान आ जाए, ये तीनों शब्द इसके साथ जुड़े रहते हैं, क्रमबद्धता, वस्तुनिष्ठता, विश्वसनीयता, ठीक है। तो इन तीनों चीजों के ऊपर ये जोर देते हैं और इसमें क्या पाई जाती है, क्रमबद्धता पाई जाती है। और ये ही यहाँ पे दर्शाया गया है, यही चीज यहाँ पे दर्शाई गई है। लेकिन इसको और ज्यादा अच्छे तरीके से हमें एक्सप्लेन कर सकते हैं, समझ सकते हैं आप सबके साथ मिलके। सभी को प्रणाम, सभी को नमस्कार, सभी को नमस्ते।
आप नोट्स बना लें या फिर मैं आपको पीडीएफ दे दूंगी, लेकिन आप नोट्स बनाते हो तो ज़्यादा बेहतर रहता है, ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ में आता है। और मुझे ऐसा लगता है कि आप लाइव क्लास में आकर पढ़ोगे तो ज़्यादा अच्छे समझ पाओगे, क्योंकि बाद में पता है क्या होता है, एक पहाड़ हो जाता है पूरा, one class, two class, three class, कितनी सारी क्लासें इकट्ठी हो जाती है, फिर आप सोचते हो क्या पढ़ूँ क्या नहीं पढ़ूँ, और लाइव लगातार पढ़ते जाओगे तो आपको लगेगा वाह बहुत कुछ सीख लिया। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले ये क्या है, ये पूरा एक समाज है। ठीक है, जो बाहर वाली लाइन है ये क्या है, एक समाज है। अब समाज में क्या क्या होता है, ठीक है, तो समाज में हम सभी रहते हैं, हमारा स्कूल समाज में है, हमारा हॉस्पिटल समाज में है, ठीक है, हमारे जितनी भी चीज़ें हैं वो सब समाज के अंदर रह जाती है। ठीक है, और समाज किन किससे बनता है, इंसानों से बनता है। ठीक है, आपसे और हमसे मिलकर समाज बनता है। तो सबसे पहले है हमारा समाज। ठीक है, अच्छे से समझना आप इस चीज़ को। सबसे पहले है हमारा समाज, और समाज के अंदर है विद्यालय। ठीक है, समाज के अंदर है आपका स्कूल, और स्कूल में, स्कूल के अंदर क्या है, एक क्लासरूम है, एक कक्षा है, और उस कक्षा में हम क्या करते हैं, शिक्षण करते हैं, मतलब कि सीखते हैं। और सीखते क्यों हैं ये आप बताओ, आप क्यों पीएचडी कर रहे हो, आप क्यों इस क्लास में आए हो, क्यों आप नेट जेआरएफ करना चाहते हो, क्यों आप गवर्नमेंट जॉब लगना चाहते हो, क्यों क्यों सीख रहे हो ये सब कुछ? इसका आंसर वही है जो आप कहोगे। ठीक है, समाज, समाज में विद्यालय स्थापित किए गए, कॉलेज यूनिवर्सिटी स्थापित की गई, वहाँ पे क्लासरूम बनाए गए, क्लासरूम में टीचर्स आपको आपको पढ़ाते हैं, शिक्षण देते हैं, लेकिन क्यों, क्यों? अधिगम के लिए। और इस अधिगम का मतलब यहाँ पे सीधे तौर पे ये है कि आपके व्यवहार में सकारात्मक बदलाव करने के लिए, आपके व्यवहार में परिवर्तन करने के लिए आप चीज़ों को आत्मसात करें, अपने व्यवहार में डालें और एक सकारात्मक परिवर्तन करके समाज के लिए एक नया उदाहरण प्रस्तुत करें। इसीलिए इस शिक्षण की आवश्यकता इस वर्तमान युग में आन पड़ी है। ठीक है, क्योंकि आपने बहुत सारे ऐसे प्रोफेसर, बहुत सारे ऐसे डॉक्टर, वकील, बहुत सारे ऐसे राजनेता देखे होंगे जो बहुत बड़े बड़ी पोस्ट पे है, लेकिन वो अपने कार्य का अच्छे तरीके से निर्वहन नहीं करते। ठीक है, अच्छे तरीके से अपने कार्य को नहीं करते। तो ऐसे ही व्यक्तियों को अधिगम करवाने के लिए शिक्षण किया जाता है कि वो अपने व्यवहार में परिवर्तन करे। ठीक है, क्योंकि उनको भूमिका समाज में ही निभानी होती है आके। तो इसीलिए दोस्तों पहले के ज़माने में इन सारी चीज़ों की आवश्यकता नहीं पड़ती थी अधिगम के लिए। ठीक है, ये ऑटोमेटिक लोगों के पास होता था, दयालु प्रवृत्ति के लोग होते थे, हर तरीके थे, लेकिन आजकल चीज़ें बहुत बदलती जा रही है। देखती हूँ मैं एक बार कमेंट, उसके बाद आगे चलते हैं।
मैम मैंने पहले तो नोट्स बनाए हैं, वो आपके हाथ से लिखी वाली पीडीएफ से, ओके। मुख्य धारा से जोड़ने के लिए अधिगम, बिल्कुल वेरी गुड जूही, क्योंकि हमें अपने व्यवहार, ज्ञान और अपने सपने को साकार समाज में बेहतरीन प्रदर्शन करने के लिए और आने वाली पीढ़ियों को अच्छी सीख देने के लिए। ठीक कहा है ना आचार्य मैडम जी, बिल्कुल ठीक कहा है आपने। विपिन कुमार प्रणाम, सभी को प्रणाम जो बाद में जुड़े सभी को नमस्कार। तो जितेंद्र और बहुत सारे लोग ऐसे जो बहुत पहले से जुड़े, और जितेंद्र का पहले भी इसी तरीके का बहुत प्यारा सा कमेंट रहता था। तो मुझे ऐसा लगता है कि आपको काफ़ी अच्छे से ये वाली चीज़ समझ में आ गई है। और जब हम क्वेश्चन करेंगे ना आपको इतना मज़ा आएगा, क्योंकि आप फटाफट आंसर देंगे वहाँ पे। जब आप इन चीज़ों को अच्छे से समझ लेंगे तो आप क्वेश्चन को बहुत अच्छे से करेंगे। तो यहाँ तक हमने क्या समझा, यहाँ तक हमने सिर्फ और सिर्फ शिक्षण का अर्थ समझा, ठीक है। शिक्षण क्या है, शिक्षण सीखना है, शिक्षण कला है, शिक्षण विज्ञान है, ठीक है। और क्या सीखा आपने, औपचारिक सीखा, अनौपचारिक सीखा, और आपने क्या सीखा कि शिक्षण क्यों करते हैं, ठीक है। और आपने अधिगम के अर्थ को समझा, ठीक है। ये सारी नॉर्मल सी चीजें थी जिनको आपने समझा। अब हम चलते हैं आगे, किसके ऊपर, प्रकृति के ऊपर। अच्छा, प्रकृति से आपका मतलब क्या है ये बताइए, प्रकृति से आपका मतलब क्या है? सबसे पहले तो ये बताओ प्रकृति से आपका मतलब क्या है, उसके बाद मुझे ये बताना कि शिक्षण की प्रकृति से आपका क्या मतलब है, बताइए। ऐसा कैसे हो सकता है कि सही से दिखाई नहीं दे रहा? सही से दिखाई तो दे रहा है। आप अपने मोबाइल में क्वालिटी को चेंज कर लीजिए, ठीक है। चीजों को आत्मसात करके व्यवहार में परिवर्तन करना अधिगम है। वेरी गुड आशीष। तो देखिए प्रकृति का मतलब ये है कि चाहे हम किसी भी चीज की बात करें, वो चीज दिखती कैसी है, उसके गुण कैसे है, उसका आवरण कैसा है, उसके परिवेश में क्या क्या है। ओके, जैसे कि मैं आपसे कहूँ कि इस धरती माता की प्रकृति कैसी है, तो आप कहेंगे कि इसकी प्रकृति ये हरियाली है, चारों तरफ पेड़ पौधे हैं, ठीक है, पहाड़ है, नदियां हैं, झरने हैं, ये सब किस में आ जाएंगे, इसकी प्रकृति में आ जाएंगे। इसकी सुंदरता, इसकी खूबसूरती, कहीं पर धोरे है, ठीक है, तो कहीं पर पानी बह रहा है, ये सब क्या है, धरती की प्रकृति है। वैसे ही मेरी अलग प्रकृति है, आप सबकी अलग प्रकृति है, उसी तरीके से सेम उसी तरीके से शिक्षण की अलग प्रकृति है। तो क्या कहती है शिक्षण की प्रकृति, आइए बताती हूँ क्या कहती है। <laughs> शिक्षण क्या है, एक व्यापक प्रक्रिया है, एक विस्तृत प्रक्रिया है, एक बहुत बड़ी प्रक्रिया है, ठीक है। विद्यार्थियों के संज्ञानात्मक, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये, संज्ञानात्मक, भावात्मक और क्रियात्मक पक्षों को क्या करती है, अभिप्रेरित करती है, मतलब मोटिवेट करती है।
दोस्तों, संज्ञानात्मक का मतलब होता है कि आपकी पांच ज्ञानेंद्रियां होती है, आंख, नाक, कान, जीभ, त्वचा, ठीक है। ये पांच क्या है? आपकी ज्ञानेंद्रियां है। जब आपके शरीर में ये पांचों ज्ञानेंद्रियां एक्टिव रहती है और एक्टिव रहते हुए किसी ज्ञान को बड़े अच्छे तरीके से आप ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से ग्रहण करते हो तो उसे संज्ञानात्मक कहते हैं। और एक ये है कि आ, खाना खा रहे हो या टीवी देख रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, साइड में मेरी क्लास चल रही है और सुन रहे हो, ठीक है, तो उसको सिर्फ मैं ज्ञानात्मक कह सकती हूँ कि आप सुन तो रहे हो लेकिन आप उसको समझ नहीं रहे। आपने पूरी पांचों ज्ञानेंद्रियां वहाँ पे एक्टिव नहीं की हुई है और आप उस चीज़ को अच्छे से नहीं समझ रहे। तो संज्ञानात्मक का अर्थ बहुत ज़्यादा पॉजिटिव होता है, ज्ञानात्मक से ज़्यादा अच्छा होता है, ठीक है, संज्ञानात्मक। इसके बाद भावात्मक जो आपकी भावनाओं से जुड़ी हुई है, क्रियात्मक जो आपकी गतिविधियों से जुड़ी हुई है। तो यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि संज्ञानात्मक, भावात्मक और क्रियात्मक पक्ष है, इन तीनों को अभिप्रेरित करती है क्या? शिक्षण की प्रकृति, ठीक है। आगे देखिए, शिक्षण में शिक्षक भी शिक्षक की जो भूमिका है वो महत्वपूर्ण है। क्यों है महत्वपूर्ण? क्योंकि विद्यार्थी के सामने कोई समस्या आ गई, उसको कोई समझ में नहीं आ रहा, कुछ भी वो बहुत डिमोटिवेट हो रहा है, तो शिक्षक क्या कर, देखो आज के जमाने में एक शिक्षक की भूमिका सिर्फ फैसिलेटर की भूमिका है, जो आपको फैसिलिटीज दे सके, जो आपको सुविधा दे सके, ठीक है। एक सवाल आया था कि शिक्षक आज के ज़माने में किस भूमिका में है, तो उसका आंसर था सुविधादाता की भूमिका में। वहाँ पे और भी बहुत पॉजिटिव पॉजिटिव विकल्प थे, लेकिन देखो चार पांच ऑप्शन होंगे और अगर फैसिलेटर वहाँ पे है तो वही आपको करना है। शिक्षक की भूमिका आजकल सिर्फ एक सुविधादाता की भूमिका है, क्योंकि सारी चीज़ें आपके इर्द गिर्द है, बस आपको एक सही रास्ता दिखाने वाला, आपको अच्छे तरीके से समझाने वाला, आपको अच्छे तरीके से मोटिवेट करने वाला और अच्छे से रास्ता दिखाने वाला इंसान चाहिए, तो उसको एक शब्द में कहेंगे फैसिलेटर। तो शिक्षक की भूमिका अहम है, ठीक है, लेकिन जो करना है, कैसे करना है, किस तरीके से करना है और उसके लिए जो काम करना है वो तो मतलब खुद स्टूडेंट को करना होता है। तो देखिए आगे, शिक्षण प्रक्रिया का गहन विश्लेषण करने पर शिक्षण की प्रकृति का, जो शिक्षण का नेचर है, प्रकृति है, उसका हमें पता चलता है। बोध का मतलब उसका ज्ञान होता है, ठीक है, बोध का मतलब होता है ज्ञान होना उसका। शिक्षण की प्रकृति का विश्लेषण और व्याख्या जब हम करेंगे ना, तब आपको पता चलेगा कि इसके अंदर कितनी और सारी ऐसी चीजें हैं जो उसके अंदर छुपी हुई है, उनके बारे में हमें और ज़्यादा अच्छे से पता चलता जाएगा धीरे धीरे। Good evening. ये देखो, अब यहाँ पे हम क्या पढ़ रहे हैं, यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि शिक्षण की जो प्रकृति है, इस शिक्षण का अलग-अलग तरीके से विभाजन किया गया है, ठीक है। शिक्षण का विभाजन बहुत अलग-अलग तरीके से हुआ है। तो यहाँ पे सबसे पहले शिक्षण एक त्रैध्रुवीय प्रक्रिया है।
अब वो वाला उदाहरण आएगा, कौन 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 सा स्टूडेंट ऐसा है जिसने मेरी वो रावण और देवी वाली वीडियो देखी है जहां पे मैंने आपको रावण और देवी का उदाहरण दिया था। देखो, तो इसको याद करने का सीधा सीधा तरीका ये है कि यहाँ पे आपका जो एक मनोवैज्ञानिक है, ठीक है, थिंकर है, वो है रायबर्न, और दूसरा है आपका जॉन डीवी, ठीक है। यहाँ पे नहीं दे रखा लेकिन फिर भी मैं आपको समझा देती हूँ। तो ये शिक्षण के तीन छोर है, पहला, दूसरा और तीसरा, और तीनों को आप जानते हो। पहले में आपका स्टूडेंट है, ठीक है, दूसरे में मान लो टीचर है, और तीसरे में आपका पाठ्यक्रम है, ठीक है। पी हिंदी में ऐसे ही लिख दिया मैंने, ठीक है, कोई बात नहीं। तो टीचर और स्टूडेंट और आपका पाठ्यक्रम तीनों मैंने लिख दी यहाँ पे, ओके, मतलब कि आपका सिलेबस ऐसे भी लिख सकते हैं उसको। तो यहाँ पे ये तीन ध्रुव तो हो गए, लेकिन ये कैसे याद करोगे कि ये परिभाषा दी किसने? तो इसको याद करने के लिए मैंने एक ट्रिक बनाई, और ट्रिक ये है कि रावण के कम से कम कम से कम वैसे तो दस मुंह है, सबको पता है कि रावण के दस मुख थे, लेकिन दस तो ज्यादा से ज्यादा दस हम मानते, लेकिन कम से कम रावण और देवी के कितने मुंह होते हैं? कम से कम तीन तो हो ही सकते हैं। हालांकि इस बात का सच्चाई से कोई मतलब नहीं, ये एक ट्रिक है जो मैंने ऐसे ही बनाई थी। तो रावण के और देवी के कम से कम तीन मुख तो होते हैं। तो यहाँ पे परिभाषा क्या है? यहाँ पे परिभाषा ये है कि शिक्षण एक त्रैध्रुवीय प्रक्रिया है, शिक्षण एक त्रैमुखी प्रक्रिया है, त्रैमुखी तीन मुखों की प्रक्रिया है, जिसके तीन मुख कौन कौन से हैं? स्टूडेंट, टीचर और पाठ्यक्रम, ठीक है, छात्र, अध्यापक और पाठ्यक्रम, ठीक है। तो ये याद करने के पर्पज से सिर्फ मैंने <laughs> ये बनाई थी। तो देखिए, शिक्षा मनोवैज्ञानिक रायबर्न क्या कहते हैं कि शिक्षण एक त्रैध्रुवीय प्रक्रिया है, और त्रैध्रुव में कौन कौन है? एक विद्यार्थी है, एक आपका शिक्षक है और एक है आपकी पाठ्यचर्या। ये तीनों ध्रुव है इसके। बी एस ब्लूम क्या कहते हैं? ये कहते हैं कि शिक्षण के तीन पक्ष है और कौन कौन से इन्होंने अलग बताए। देखो यहाँ पर जो रायबर्न ने बताया है वो बोला कि छात्र, अध्यापक और पाठ्यक्रम। एक सेकंड एक सेकंड, हाँ, रायबर्न ने बोला कि छात्र, अध्यापक और पाठ्यक्रम, लेकिन बी एस ब्लूम बोलते हैं कि सीखने के उद्देश्य, ठीक है, ये अलग अलग पॉइंट बताते हैं। ये बोलते हैं सबसे पहले शिक्षण के उद्देश्य, ये पहला इनका ध्रुव है, ठीक है, इस तरीके से बनाकर। इसके बाद इन्होंने बोला सीखने के अनुभव, ये दूसरे नंबर पे है, और फिर इन्होंने बोला कि व्यवहार में परिवर्तन, ये तीसरे नंबर पे है। तो कभी अगर आपसे पूछ लिया जाए कि बी एस ब्लूम के द्वारा शिक्षण प्रक्रिया के जो तीन ध्रुव है उनमें से निम्नलिखित में कौन सा नहीं है, इस तरीके का आएगा। ये नहीं आएगा कौन सा है, क्योंकि वो बहुत आसान हो जाएगा। ये आएगा निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है। तो वहां पे आपके सामने चार विकल्प होंगे। मान लो कि पहला विकल्प ये होगा कि शिक्षण के उद्देश्य, दूसरा होगा सीखने के अनुभव, तीसरा होगा व्यवहार में परिवर्तन, और चौथा होगा छात्र, अध्यापक और पाठ्यक्रम। तो जल्दी जल्दी में लास्ट वाले को तो करना ही है उसमें, लेकिन ऊपर वाले को किसी को क्लिक मत कर देना, क्योंकि लास्ट वाला है वो इसका आंसर नहीं है और वही आपको क्लिक करना है। समझ पा रहे हो आप मैं जो कह रही हूँ वो? बताया जल्दी से कमेंट करके। तो ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अगर समझ में नहीं आया तो फिर से बोल दो, मैं समझा देती हूँ। Thank you so so much. Avdesh Singh कह रहे हैं कि आपकी क्लास से मेरा नेट निकला है। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो क्लास में बोलते हैं कि मैम आप ही के कारण हमारा नेट जेआरएफ निकला है, लेकिन जब वो कोई चीज़ किसी के द्वारा होती है तो वो अपने आप दिखने लगती है, उसका ऐसे बखान करने की आवश्यकता नहीं होती। इसलिए मैं बहुत कम ही बोलती हूँ कि भाई ऐसा मेरे द्वारा हुआ है या ऐसा हुआ है, बहुत ज़्यादा नहीं बोलती हूँ। हाँ जी, तो ये सब आपके समझ में तो आ रहा है ना, क्योंकि पैनल पे मैंने अभी पढ़ाना स्टार्ट ही किया है तो उतनी ज़्यादा प्रैक्टिस नहीं है। पहले पीपीटी के माध्यम से या हाथ से नोट्स बनाकर पढ़ाया था, लेकिन अब थोड़ा और अच्छे तरीके से पढ़ा रहे हैं। तो आगे चलते हैं। शिक्षण कला और विज्ञान दोनों हैं। इस टॉपिक को हम पहले पढ़ चुके हैं या नहीं? आप सो रहे हो या जाग रहे हो ये बता दो। आप अभी सो रहे हो या जाग रहे हो? अगर आप जाग रहे हो तो आप कहेंगे बिल्कुल मैम हम पढ़ चुके हैं, एनएल पेज पीछे गए हैं और उन्होंने कहा था कि शिक्षण कला और विज्ञान दोनों है। कला का मतलब है क्या? कला का मतलब क्या है बताओ, बताइए। और विज्ञान का मतलब क्या है? मैं देखती हूँ आप अभी सुसुप्त अवस्था में हो या जागृत अवस्था में हो। पीछे अभी हमने पढ़ा था एनएल पेज के द्वारा कहा गया कि शिक्षण कला विज्ञान दोनों है, और यहाँ पर फिर से वो पॉइंट रिपीट हुआ है, ठीक है। तो आप बताइए कला और विज्ञान का अर्थ वहां पे हमने क्या समझा था? अब आप बता ही देंगे क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है तो देख के। तो देखिए यहाँ पे फिर से वही बात आई है, कला और विज्ञान दोनों हैं। शिक्षण शिक्षण अनुभवों पर आधारित होता है, इसीलिए हम कहेंगे कि शिक्षण क्या है, कला है। शिक्षण जब अनुभवों के ऊपर आधारित होता है, और अनुभव कैसे, सकारात्मक अनुभवों के ऊपर आधारित होता है, तब हम कहेंगे कि शिक्षण आपका कला है, ठीक है। ये अनुभवों पर आधारित होता है। और शिक्षण नियोजित होता है। नियोजित का मतलब क्या हो जाता है? शिक्षण में नियोजन मतलब बहुत अच्छे से प्लानिंग की जाती है कि किस किस तरीके से क्या करना है, क्रमबद्धता होती है, एक के बाद एक चीज आती है, बड़े सिस्टमेटिक तरीके से काम होता है, ठीक है। इन सारी चीजों का समावेश रहता है, इसीलिए हम क्या कहेंगे कि ये क्या है, शिक्षण विज्ञान भी है, क्योंकि इसमें क्रमबद्धता है, ठीक है। इसीलिए वैज्ञानिक पक्ष को यहाँ पर महत्वपूर्ण दर्शाया गया है, इसको महत्व दिया गया है। अच्छा, एक चीज मैं पूछूं आपसे, एक सवाल पूछूं यहाँ पे, यहाँ पे एक सवाल पूछने के बाद ही मैं आगे बढ़ूंगी। बहुत दिनों बाद दर्शन हुए।
हाँ, तो मैं अभी आपसे सवाल पूछ रही हूँ, वो सवाल ये है कि अधिगम सिर्फ सकारात्मक होता है या फिर अधिगम सकारात्मक और नकारात्मक दोनों रूप में होता है? बताइए आंसर। और मैं चाहती हूँ कि अभी कितने 68 स्टूडेंट देख रहे हैं और सभी 68 स्टूडेंट का आंसर आना चाहिए, सबका मतलब सबका। इस क्लास के लिए कोई फीस नहीं ली जा रही आपसे, कोई पैसे नहीं लिए जा रहे, ये आपके लिए फ्री में है और रोज़ होगी शाम को 9 बजे। कभी-कभी अगर मैं टाइम नहीं निकाल पाई बाई चांस, क्योंकि अब चीज़ें जिम्मेदारियां थोड़ी बढ़ गई है, तो हो सकता है कि नहीं हो, लेकिन फिर भी रेगुलर होगी। और साथ में आपके लिए इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ भी आएंगी। आज मैंने वीडियो डाली नेट के फ़ायदे वाली, वो ज़रूर देखना आप, क्योंकि वहाँ से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है। जैसे कि एक स्टूडेंट का उसमें उदाहरण दिया है, उसने सीखा है, वैसे ही। स्लाइड को जूम कर दूँ, दिखाई नहीं दे रहा क्या? ठीक है, मैं कल से इसको और अच्छे तरीके से वो करके लाऊंगी। अच्छा, अभी ये नहीं होगी, एक मिनट रुको। सकारात्मक और नकारात्मक। प्रणाम मैडम जी, कैसे हैं? मैं बहुत अच्छी हूँ। पूनम पाल, आप कैसी हो? आपका नेट जेआरएफ दोनों निकल गया इस बार? दोनों रूपों में होता है, वेरी गुड। नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों होता है। कैसे हो शिवांशु? अधिगम दोनों प्रकार का होता है, वाह वेरी गुड। मतलब जैसी उम्मीद थी वैसा ही आप सबका आंसर आया, तो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। हाँ तो भाई बिल्कुल सही बात आपने कही है। जैसे कि मान लो एक कोई यहाँ पे स्टूडेंट है, ठीक है, कोई स्टूडेंट है जिसको चीज़ों को सुधारने का बहुत शौक है। जैसे कि मान लो घर पे कोई भी सामान टूट फूट गया है या फिर लाइट ख़राब हो गई है, कुछ हो गया है, ठीक है, पंखा ख़राब हो गया है, चल नहीं रहा, तो वो इन सारी चीज़ों को ठीक कर देता है, है ना। और वो साथ में क्या कर रहा है, वो डिप्लोमा कर रहा है, वो भी इलेक्ट्रिकल से। अब उसके लिए सोने पे सुहागा वाली बात ये हो गई कि जिस चीज़ का उसमें टैलेंट है वही वो काम कर रहा है, तो उसका वो उस चीज़ में क्या होगा, वृद्धि होगी, ठीक है, वो चीज़ बढ़ती जाएगी। वो इन चीज़ों को सुधारता है क्योंकि उसमें पहले से हुनर है उस चीज़ का। अब वो उसको वही सिखाया जा रहा है पढ़ाई में, तो वो और ज़्यादा अच्छे तरीके से सीखेगा। ठीक उसी तरीके से, ठीक है, किसी इंसान ने एक छोटी सी चोरी की तो उसको पैसे मिले, उसे लालच आया, यार पैसे मिले, ठीक है, वो धीरे धीरे और चोरी करने लगा और करने लगा और करने लगा और धीरे धीरे बहुत बड़ी चोरी करने लगा। आपको पता है अजय देवगन की और काजोल की एक मूवी है जिसमें अजय देवगन चोरी करता है एक हीरो का, मतलब हीरे का वो होता है गले का हार, उसको चुरा के लाता है, देखा आपने? तो वहाँ पे क्या था, वहाँ पे था तो अधिगम ही, लेकिन कैसा, नकारात्मक अधिगम, ठीक है। तो अधिगम नकारात्मक और सकारात्मक दोनों तरीके का होता है। जिस तरीके से कोई लोग होते हैं कि आ, मतलब चोरी करते हैं या जो भी गलत तरीके का काम करते हैं, उनको धीरे धीरे बढ़ावा मिलता जाता है अपने काम में, लालच देखकर या फिर जिस तरीके से वो अपने काम में बढ़ते हैं उसको देखकर। और जो सकारात्मक तरीके से काम करते हैं उनको भी मोटिवेशन मिलता है, तो उनका भी बढ़ता रहता है धीरे धीरे। तो सही कहा आप सबने कि ये दोनों रूप में होता है। अब हम पढ़ेंगे कि शिक्षण अंत प्रक्रिया है। अंत प्रक्रिया का सीधे सीधे मतलब यही है जो थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था कि अंत प्रक्रिया का मतलब ये है, यहाँ आप हो और यहाँ मैं हूँ, ठीक है, आप वहाँ हो, यहाँ मैं हूँ, और मैं आई चुपचाप पढ़ा दिया, आपसे कोई बात नहीं, आपके हालचाल नहीं, और चली गई। क्या हमारे बीच में अच्छा इंटरेक्शन है? क्या हमारे बीच में एक अच्छी समझदारी है? क्या हमारे बीच में एक अच्छी बाउंडिंग है? तो आप कहेंगे कि नहीं, आप तो बात ही नहीं कर रही, आप तो हमारे कमेंट ही नहीं पढ़ रही, आप तो हमें जवाब ही नहीं दे रही। हाँ, तो सीधा सीधा मतलब उसी तरीके से है। आगे और शब्द आएंगे, अंतर संबंधित, कोरिलेशन, ठीक है, ये उसी का अर्थ देंगे। लेकिन यहाँ पे ये है कि ये तीनों चीज़ें एक दूसरे से जुड़ी होती है। तो पहले बताया था ना कि टीचर और विद्यार्थी यहाँ पर अहम रोल निभाते हैं और ये ऐसे अंतर संबंधित होते हैं, एक दूसरे से जुड़े होते हैं, क्योंकि टीचर पढ़ाता है स्टूडेंट को और वो पढ़ते हैं, और टीचर क्या पढ़ाता है, जो बच्चों के समझ में नहीं आता वो पढ़ाता है। और अगर कोई टीचर जो बच्चों को समझ में नहीं आता उसको ना पढ़ा के कुछ और ही पढ़ाए तो फिर वो नेगेटिव रूप में जाता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे देखिए, शिक्षण में सबसे महत्वपूर्ण तत्व है शिक्षक और विद्यार्थी, ठीक है। और ये दोनों दोनों के मध्य में, मतलब दोनों के बीच में प्रत्यक्ष वार्तालाप होता है, और जब प्रत्यक्ष वार्तालाप होता है, ठीक है, तो दोनों एक दूसरे से अच्छे से जुड़ाव महसूस कर पाते हैं, अच्छे तरीके से चीज़ों को सीख और सिखा पाते हैं। इसीलिए आप कह सकते हो कि शिक्षण अंत मतलब अंत प्रक्रिया है, एक दूसरे के बीच में जोड़ने वाली प्रक्रिया है शिक्षण, ठीक है, आप ये कह सकते हो। फिर आप कहेंगे शिक्षण निर्देशन की प्रक्रिया है। निर्देशन का मतलब क्या होता है? निर्देशन का मतलब क्या होता है, जैसे किसी का नेट हो गया, मैंने आपको उदाहरण दिया था आज वाली वीडियो में कि एक लड़की थी जो कह रही थी कि मैम मेरे पास किताब खरीदने के भी पैसे नहीं है और मेरा नेट तो हो गया, लेकिन आगे मैं क्या करूँ, आप मुझे निर्देश दे या आप मुझे सलाह दे या मुझे समझाए। तो मैंने उसको बोला कि बेटा आपके आसपास जो भी यूनिवर्सिटी या कॉलेज है वहाँ पे आप एज ए फैकल्टी ज्वाइन कर लो। फिर वो करी मुझे रखे रखेगा कौन, मुझे तो आते ही नहीं है पढ़ाना। फिर मैंने कहा आप ज्वाइन करो, आप बात करो, दस यूनिवर्सिटी या कॉलेज में, मतलब माफ़ करना दस कॉलेज में जाओगी तो कोई एक कॉलेज वाला तो आपको रख ही लेगा। वो गई, उन्होंने ढूंढा, आगरे के आसपास की है वो, और उनको एक कॉलेज में रख लिया एज ए फैकल्टी हिंदी साहित्य की, और वो अभी पढ़ा रही है, उनको चालीस हज़ार रुपये मिलते हैं। दो भाई हैं उनके छोटे, उनको भी साथ में पढ़ा रही है। अब उनके पढ़ाने का तरीका तो सुधरा ही सुधरा है, उनकी आर्थिक स्थिति ठीक हुई, ठीक है, वो पढ़ाने भी लगी, वो सारे काम करने लगी। तो यहाँ पे शिक्षण क्या है, जब आप खुद पढ़ने लगते हो, पढ़ाने लगते हो, तो आप निर्देशित भी करते हो चीज़ों को, निर्देश भी देते हो, सिखाते भी हो बहुत अच्छे तरीके से, आपको सही गलत के बीच का फिर पता चल जाता है वहाँ पे।
ठीक है। तो देखिए इसमें यही है कि शिक्षण के निर्देशन में सिक्स ई मतलब कि छह ऐसे शब्द है जो ई से स्टार्ट होते हैं वो, और साथ में एक ऐसा है जो एस से स्टार्ट होता है। इसका मतलब यही है, आप ये मत सोचना कि ये कोई फॉर्मूला है, ठीक है। सिक्स ई का मतलब ये है कि छह शब्द ऐसे है जो ई से स्टार्ट हो रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, और एक ऐसा है जो एस से स्टार्ट हो रहा है। तो इनके बारे में ही यहाँ पे बोला गया है। इस प्रारूप पर यह आधारित है। ये प्रारूप क्या है कि बहुत सारी शिक्षण की संस्थाएं हैं, यूनिवर्सिटी है, कॉलेज है, इंस्टीट्यूट है, वहाँ पर ये लागू किया जाता है। अच्छा, एक बड़ा प्यारा यहाँ पे शब्द आया परामर्श। क्या आप इसका अर्थ जानते हो? आप इस परामर्श का अर्थ जानते हो? बताइए, क्योंकि मैं आपको इसका देखो, मैं आपको पढ़ाने के साथ साथ व्यवहारिक ज्ञान भी दूंगी, ठीक है, बहुत कुछ सिखाऊंगी, और पढ़ाते पढ़ाते जब इस तरीके के शब्द बीच में आएंगे तो मैं बताऊंगी कि ऐसी कौन सी नौकरी है जिसमें आप अप्लाई, हमेशा बताती हूँ कि एक वैकेंसी आती है परामर्शदाता की, ठीक है। और ये वैकेंसी देखो, मैंने दिल्ली से इलेवन ट्वेल्थ किया है तो इसलिए मुझे पता है कि जब आप दिल्ली से टेंथ में या ट्वेल्थ में होते हो तो आपके स्कूल में एक सेमिनार टाइप में आयोजित किया जाता है, और एक इस तरीके का टीचर आपके स्कूल में आता है, टीचर ही होता है वो, ठीक है, जिसने एमए जिसने एमए साइकोलॉजी एंड एक गाइडेंस एंड काउंसलिंग का डिप्लोमा होता है वो किया होता है। वो करने के बाद डीएसएसबी का पेपर पास करके वो वहाँ पे परमानेंट जॉब लगता है, उसकी सैलरी भी बहुत अच्छी होती है, ठीक है, पचासी हज़ार तो लगती है, अब तो ज़्यादा हो गई है, अब तो लाख तक पहुँच गई है। तो इसमें क्या है, वो पोस्ट होती है परामर्शदाता की, वो सलाह देता है कि पहले पूछते हैं बेटा आपको क्या पसंद है। मेरे से पूछा तो मैंने कहा मुझे कहानियाँ पढ़ना, मुझे कविताएं लिखना, कविता पढ़ना, उपन्यास पढ़ना पसंद है। मैंने यही कहा। जब मेरे स्कूल में आया, मैं इस टॉप क्लास में पढ़ती थी उस टाइम, तो मैंने यही बोला उन मैडम को, तो उन्होंने कहा फिर है ना आप हिंदी साहित्य लो और आप बीए करो और फिर आप एमए करना और फिर उस फील्ड में बहुत सारे ऑप्शन है आगे। तो मैंने वही किया, हालांकि मुझे बहुत मना किया घर पे कि क्या मतलब सभी लेते हैं उसको, मैंने कहा नहीं मुझे वही लेना है क्योंकि मेरी रुचि वहाँ पे। फिर एक लड़की से पूछा, उन्होंने कहा कि मुझे तो ना मतलब घर को सजाना धजाना ये सारे काम अच्छा लगता है, पर्दे लगाना, दीवार में ये कलर करना वो करना, तो उनको उसी तरीके के फिर कोर्स बताए। तो परामर्शदाता वो होता है जो आपकी रुचियों के अनुसार आपको निर्देशित करे, आपको सलाह दे, आपको एक तरीके से गाइड करे, ठीक है, परामर्श दे। तो यहाँ पे ये मैंने आपको अतिरिक्त जानकारी दे दी है परामर्शदाता वाली। तो देखिए ये परामर्श के पश्चात विकसित किया गया बहुत सारे किस्में शिक्षण संस्थानों में, किस चीज़ को, शिक्षण निर्देशन की प्रक्रिया के माध्यम से। पढ़ूंगी आपके कमेंट पढ़ूंगी, पहले पढ़ लेते हूँ फिर समझाऊंगी ये।
अच्छा। <laughs> ओके ओके, समझ में तो आ रहा है ना सबके? एक बार कमेंट करके बताओ, सबके समझ में तो आ रहा है? कि ऐसा तो नहीं है कि मैं यूं ही, मतलब वो होता है कि बस यूं ही पढ़ाए जा रहे। तो देखो सबसे पहले है संलग्नता, ठीक है। संलग्नता का मतलब ये है, ठीक है, संलग्न, जैसे कि सर कहते हैं कि मेरे ऑफिस को लहसुन छीलने का अड्डा बना लिया, वीडियो बनाई थी ना एक, तो मान लो कि मैं यहाँ पे लहसुन छील रही हूँ और इधर से आए मेरे सास, वो भी मेरे साथ छीलने लग गए। सर आए, सर यूँ ही बैठे, लाओ मैं छिलवा दूँ, वो भी छीलने लग गए, ठीक है। मान लो कोई और आ गई, वो भी छीलने लग गई, कोई और आ गए, वो भी उस काम को मेरे साथ करवाने लगे क्योंकि आज लहसुन की चटनी बनानी है मान लो, ठीक है। अब काम को मैं अकेली कर रही थी, लेकिन सारे लोग मिलकर मेरे साथ करवाने लगे। मतलब कि इसका अर्थ क्या है, संलग्नता का मतलब होता है कि जिस काम को आप कर रहे हो सब उसमें बड़े अच्छे तरीके से संलग्न हो, जुड़े हुए हो, एंगेज हो, ठीक है, तो वो होता है संलग्नता। जैसे कि मैं पढ़ा रही हूँ और मैं ये उम्मीद करती हूँ कि मेरे साथ अभी सौ विद्यार्थी है, कितने हैं, वो अच्छे तरीके से मेरे साथ जुड़े हुए हो, संलग्न हो, जो मैं कह रही हूँ उसी रूप में उसको वो समझ रहे हो, ठीक है, तो वो संलग्नता है। अन्वेषण मतलब कि खोज करता, खोज करने वाला, जो नई नई चीज़ों का अन्वेषण करता रहे, नई नई चीज़ों का खोज करता रहे, ठीक है, नई नई चीज़ों को लाता रहे सामने खोज करके, उसको बोलते हैं अन्वेषण। ओके, यहाँ पे हम बात करते हैं व्याख्या की, तो आप सब जानते हो व्याख्या का मतलब क्या होता है। जैसे कि अधिगम की हमने व्याख्या क्या की थी, व्यवहार में परिवर्तन करना, चीज़ों को आत्मसात करके व्यवहार में परिवर्तन करना, सीखना, समझना, जीवन पर्यंत चलना। एक छोटे से शब्द को हमने इतना बड़ा बना दिया, ठीक है, कहते हैं ना तिल का ताड़ बना दिया, तो वही होता है व्याख्या में, ठीक है। इसी तरीके से उसको और ज़्यादा, और विस्तृत का भी ऐसा ही रूप है जैसा देखो व्याख्या को आप मान सकते हो कि मान लो चार लाइनें हैं, ठीक है, तो इसकी व्याख्या करोगे तो ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा बीस तो नहीं कहूँगी, चलो बीस तक आप दे देंगे, लेकिन विस्तृत का मतलब है कि इससे भी और बड़ा, ठीक है, जिसका फैलाव बहुत बड़ा हो, ठीक है, जो व्यापक हो, तो उसमें आ जाएगा ये विस्तृत, इससे थोड़ा बड़ा। मूल्यांकन, मैं ये कहूँगी कि जब तक किसी चीज का मूल्यांकन ना हो, मूल्यांकन का मतलब होता है कि अंतिम परिणाम, अंतिम परिणाम सिर्फ ये नहीं कि पास और फेल। मैं ये कहती हूँ कि मान लो किसी बच्चे का नेट नहीं हुआ और किसी का हो गया, तो इसका मतलब ये नहीं जो हो गया वो मेरी नज़रों में ऊपर है, जिसका नहीं हुआ वो नीचे, नहीं, नहीं हुआ वो भी उतना ही है। क्यों नहीं हुआ, वो क्या क्या नई चीज़ें सीखा है क्या नहीं। मूल्यांकन का मतलब होता है कि जिस दिन से हमने इस एग्जाम के लिए पढ़ाना स्टार्ट किया है, हमारे अंदर और हमारे विद्यार्थियों के अंदर कब कौन कौन से परिवर्तन आए। सिर्फ मार्क्स देखना मूल्यांकन नहीं होता, मूल्यांकन पूरे व्यवहार का मूल्यांकन होता है, सारी चीज़ों का मूल्यांकन होता है। तो ये मूल्यांकन, जैसे कि आप नेट की तैयारी कर रहे हो, उसका जब तक पेपर ना हो, रिजल्ट ना आए, आंसर की नहीं आए और आपका सिलेक्शन ना हो जाए, तब तक आपको सुकून नहीं मिलता। मतलब आए जल्दी से, जो भी आए बस आ जाए, मतलब ऐसे कितने सारे कमेंट करते हो। जैसे आजकल आप कहते हो फॉर्म कब आएंगे, फॉर्म कब आएंगे, फॉर्म कब आएंगे, क्यों? क्योंकि आपको जिज्ञासा है। फिर आप फॉर्म भरेंगे, एग्जाम देंगे, आंसर की आएगी, रिजल्ट आएगा, अंततः मूल्यांकन नहीं आता तब तक उस चीज़ को आप पूर्ण नहीं समझ सकते, ठीक है। तो मूल्यांकन होना जरूरी है यहाँ पे। विस्तार का मतलब ये है कि जब किसी चीज़ का मूल्यांकन कर दिया जाता है, जैसे कि एक नया टॉपिक है, जैसे कि दिल्ली की बात करें चाहे कहीं की भी बात करें, सीसीई, तो सीसीई में क्या होता है, जैसे मान लो एक बच्चा मतलब मान लो कि उसके 75 मार्क्स आए हैं और एक बच्चा है जिसके 45 मार्क्स आए हैं। अब इन दोनों का सिर्फ ऐसा नहीं देना मार्कशीट के इतने इतने मार्क्स से ले जाइए, उसकी एक टिप्पणी भी लिखनी होती है, उसका एक विस्तार भी दिया जाता है कि बच्चे की भाषा में सुधार हुआ है, बच्चे का स्तर निचली कक्षा का है या बच्चे का स्तर ऊपर की कक्षा का है, ठीक है, एट ग्रेड में है या बिलो ग्रेड में है बच्चा, मतलब कि कक्षा स्तर का है, कक्षा से नीचे का है, और अभिभावक ध्यान दे, टीचर्स भी सिखा रहे हैं, इस तरीके से कुछ लिखा जाता है, विस्तार दिया जाता है। जैसे मान लो किसी का नेट नहीं हुआ, मेरे पास कॉल आया, एक लड़की रोने लगी बहुत ज़्यादा, अभी जब रिजल्ट आया था तब, तो मैंने उसको समझाया काफ़ी देर तक, इस तरीके मान लो कि उसका मूल्यांकन आने के बाद मैंने उसको विस्तार दिया, ठीक है। तो इस तरीके से ये विस्तार यहाँ पे आ जाता है। और मानक, अच्छा मानक से आप अलग अलग अर्थ यहाँ पे लगा सकते हैं। स्टैंडर्ड, मानक। <coughs> जब तक आप सफल नहीं होते तब तक कोई आपकी इज्जत नहीं करता, कोई आपकी वैल्यू नहीं करता, कोई आपको तवज्जो नहीं देता। लेकिन रिजल्ट आते ही, जैसे मान लो <coughs> मान लो कि रिजल्ट 10 बजे आया दिन में, है ना, ओके, पानी पीना है मुझे भी, बहुत देर से बोल रही हूँ ना, पानी पीना है इसलिए। तो रिजल्ट 10 बजे आया है और उससे पहले 9 बजे आपके भाई बहन मम्मी पापा सबने आपको डांटा, पढ़ती नहीं है, निखट्टू है, उसकी बेटी का हो गया, उसके बेटे का हो गया, ये हो गया, वो हो गया, ये कुछ नहीं करती, है ना। 10 बजे आपका रिजल्ट आया और आप उसमें पास हुए बहुत अच्छे तरीके से। पानी पी के आना पड़ेगा मुझे। हम्म, तो इसके बाद क्या हुआ, जो अभी आपको डांट रहे थे उनकी धारणा बदल गई। हमें तो पहले ही पता था पास होगी, हम तो बहुत अच्छे से जानते थे, पूरी पूरी रात पढ़ती थी, आंखें सूज गई हमारी बेटी की। तो मतलब जो चीज़ें पहले नेगेटिव थी आपके लिए पॉजिटिव हो गई है। क्यों? क्योंकि आपने एक मानक स्थापित कर दिया, आपने अपना एक स्टैंडर्ड बना लिया वहां पे, इसलिए। ओके, बिल्कुल सिर्फ पढ़ते रहने से काम नहीं चलता, उसका मूल्यांकन भी होना चाहिए। जब तक मूल्यांकन नहीं होता तब तक नीरसता आ जाती है। नीरसता क्यों हो जाती है? अरे पढ़े जा रहे हैं, पढ़े जा रहे हैं, पढ़े जा रहे हैं, पेपर कब होगा, कब रिजल्ट आएगा, कुछ पता तो चले, आउटपुट क्या है, क्या सीखे हम, क्या आया है हमें, कितना सही कर पाए हम। इसलिए मूल्यांकन भी जरूरी है, बिना मूल्यांकन के तो कुछ होता ही नहीं है।
आज हम ये यहाँ तक उद्देश्य तक पढ़ेंगे। ओके, शिक्षण सामाजिक और व्यावसायिक प्रक्रिया है। सामाजिक प्रक्रिया क्यों है? क्योंकि समाज में रहकर की जाती है। और व्यावसायिक प्रक्रिया क्यों है? क्योंकि समाज में रहकर आप जो कार्य करते हैं, जैसे कि इस समाज में रहकर मैं पढ़ाती हूँ, आपको पढ़ा रही हूँ, स्कूल में जाकर गवर्नमेंट, मैं गवर्नमेंट टीचर हूँ, आपको बता दूँ किसी को पता ना हो तो, वहाँ जाकर उन बच्चों को पढ़ाती हूँ, तो ये क्या है, ये मेरा व्यवसाय है और इसके बदले मुझे मिलते पैसे, जिससे मतलब मेरा रोजगार चलता है, मेरे खर्चे वगैरह मैं निकाल लेती हूँ। तो समाज में रहकर करती हूँ इसलिए सामाजिक, और व्यवसाय इसलिए क्योंकि ये मेरा काम है। मैं समाज में अपनी भूमिका तो निभा रही हूँ, लेकिन एक तरीके से ये मेरा काम है, ये मेरी पहचान है। शिक्षण एक सामाजिक प्रक्रिया है, इसके माध्यम से समाज की शैक्षिक आवश्यकताओं को पूरा करती हूँ। समाज में जो शिक्षा की आवश्यकताएं हैं, समाज के बच्चों को जो शिक्षा के लिए जो ज़रूरतें हैं, उन ज़रूरतों को मैं पूर्ण करती हूँ, इसीलिए आप कहेंगे कि शैक्षिक आवश्यकताओं को पूरा करते हैं। ठीक है, शिक्षण एक व्यावसायिक प्रक्रिया है, इसे व्यक्ति अपनी आजीविका का साधन बनाया जाता है व्यक्ति के द्वारा। क्योंकि देखो, कोई पढ़ा रहा है, रात दिन कोई पढ़ा रहा है, उसको उसके बदले में कुछ नहीं मिले तो वो खाएगा क्या, वो करेगा क्या? जैसे बहुत सारे हमारे ऐसे कवि है, जब हम हिंदी साहित्य को पढ़ते हैं तब जो बहुत अच्छी कविताएं लिखते हैं, लेकिन फिर भी बहुत पैसे के लिए वो तरसते रहे, बड़े अभावों में उन्होंने जीवन गुजारा। कविताएं अच्छी की, व्यवसाय बहुत अच्छा था, रुचि बहुत अच्छी थी, सब कुछ बहुत अच्छा था, लेकिन आजीविका नहीं मिली। तो वही चीज़ यहाँ पे है कि शिक्षण एक व्यवसायिक प्रक्रिया भी है, जैसे कि अलग अलग प्रकार के व्यवसाय होते हैं उसी तरीके से, और ये हमारी आजीविका का साधन भी है। तो हम कह सकते हैं कि सामाजिक और व्यावसायिक प्रक्रिया है क्या शिक्षण। आपको कुछ भी समझ में नहीं आया पूछ लेना, ओके, बार बार कह रही हूँ, कोई कहेगा नहीं ऐसे। शिक्षण स्व उद्देश्यपूर्ण प्रक्रिया है। कितना प्यारा शब्द आया यहाँ पे, स्व उद्देश्य। एक होता है सिर्फ उद्देश्य, ठीक है, एक होता है सिर्फ उद्देश्य, लेकिन ये है स्व उद्देश्य। उद्देश्य का मतलब ये है कि शिक्षण का क्या उद्देश्य है, ठीक है, लेकिन स्व उद्देश्य का मतलब क्या है? देखो, किसी भी शब्द के आगे सन से ये सब लग जाए मतलब बहुत पॉजिटिव है वो। जैसे कि ज्ञान के आगे सन संज्ञान, ज्ञानात्मक के आगे सन संज्ञानात्मक, ठीक है, प्रत्यय के आगे सन संप्रत्यय, उसी तरीके से उद्देश्य के सामने सौ सौ उद्देश्य। उद्देश्य का मतलब मैं यहाँ पे कहूंगी शिक्षण का अर्थ सीखना है, लेकिन स्व उद्देश्य का अर्थ मैं कहूंगी कि शिक्षण से आप सीखोगे, आपकी जॉब लगेगी, आपको समाज में मान सम्मान मिलेगा, आपको पैसे मिलेंगे, आपकी इज्जत बढ़ेगी, लोग आपको जानेंगे, आपकी पहचान बनेगी। कितनी सारी चीजें मैंने बोल दी, तो इसको हम बोलेंगे स्व उद्देश्य, ठीक है। मतलब एक उद्देश्य के साथ बहुत सारे उद्देश्यों की जब प्राप्ति हो ना, उसे बोलते हैं स्व उद्देश्य। जैसे यहाँ पर मेरा पढ़ाने का जो मकसद है वो सिर्फ इतना है कि मेरी रुचि है ये, <laughs> वरना वैसे ही इतना टाइम नहीं है, क्योंकि अभी मैं अपने घर से नहीं पढ़ा रही हूँ, अभी मैं अपने ससुराल वाले घर से पढ़ा रही हूँ, और ससुराल में तो पता है कितना काम होता है। अभी देखो।
मतलब आटा लग रहा तो मैं भाग के आई थी, नौ बज गए ना इसलिए। तो होता क्या है कि जब रुचि का काम आप लोग करते हो ना, तो उस रुचि के काम में ये होता है कि आपका काम तो हो रहा है, लेकिन काम के बदले में आपको बहुत, जैसे कि एक पहचान मिल रही है ऑनलाइन क्षेत्र में, ठीक है, आप लोगों का प्यार मिल रहा है, ठीक है, कुछ आमदनी भी होती है। अब ऐसा तो नहीं कहूँगी कि नहीं होती, ठीक है, होती है। तो ये सारी चीज़ें जब होती है एक साथ, एक उद्देश्य के साथ, जब इतने सारे उद्देश्य पूर्ण होते हैं तो उसे बोलेंगे सौ उद्देश्य, ठीक है, समझ में आ गया ये? तो देखिए, किसी ना किसी विशिष्ट उद्देश्य की प्राप्ति के लिए शिक्षण की विभिन्न क्रियाओं को आयोजन करना ही स्वउद्देश्य कहलाता है। विशिष्ट उद्देश्य के लिए, जिसमें बहुत सारे उद्देश्य निहित होते हैं। आगे देखिए, शिक्षण विकासात्मक प्रक्रिया है। विकासात्मक प्रक्रिया क्यों है? क्योंकि ये व्यक्ति के विकास के ऊपर जोर देती है, उसके सर्वांगीण विकास के ऊपर जोर देती है। अच्छा, मैंने एक नया शब्द यहाँ पे बोला, सर्वांगीण। इस सर्वांगीण का मतलब ये होता है कि संज्ञानात्मक, भावात्मक, क्रियात्मक, ठीक है, मनोवैज्ञानिक, ये सारे तरीके का जब इंसान का विकास होने, देखो सिर्फ शरीर से बड़ा होना ही विकास नहीं होता, बौद्धिक रूप से, संज्ञानात्मक रूप से, भावनात्मक रूप से जब कोई इंसान विकसित होता है तो उसको कहेंगे सर्वांगीण विकास हो गया इसका, तो चहुमुखी विकास हो गया है। सर्वांगीण सभी तरीके से विकास होना, चहुमुखी चारों तरफ से जब किसी का विकास होता है तो उसको कहेंगे हम सर्वांगीण विकास। ये देखिए, दिख रहा है ना आपको? बिल्कुल दिख रहा है। तो सर्वांगीण विकास एक बहुत ही ज्यादा पॉजिटिव पॉइंट है और इसको अर्जित करना ही हमारा लक्ष्य है, हमारा ध्येय है, ठीक है। तो शिक्षण प्रक्रिया के द्वारा विद्यार्थियों का क्या होता है? सर्वांगीण विकास होता है। विद्यार्थियों का सर्वांगीण विकास के अंदर क्या आएगा? संज्ञानात्मक विकास, भावात्मक विकास और क्रियात्मक विकास, ठीक है। और ये मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि संज्ञानात्मक, भावात्मक, क्रियात्मक, ठीक है, और इन पक्षों का विकास करके उनके व्यवहार में क्या किया जाता है? परिवर्तन किया जाता है। और कैसा? अपेक्षित परिवर्तन किया जाता है, जिसकी उम्मीद करते हैं उस तरीके का परिवर्तन किया जाता है। और जब किसी के व्यवहार में परिवर्तन होता है तो उसको हम एक शब्द में क्या बोलते हैं? क्या बोलते हैं? आप कमेंट करो, मैं बोलूंगी नहीं, मुंह से बस लिखूंगी। क्या बोलते हैं उसको एक शब्द में? अधिगम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अधिगम बोलते हैं। अब मुझे ऐसा लगता है जो शुरू से और अब तक इस क्लास में जुड़ा है वो बहुत कुछ सीख चुका है। शिक्षण एक तार्किक प्रक्रिया है, बिल्कुल। जब सीखते हैं तो अपने आप से तर्क वितर्क करते हैं, लॉजिक लगाते हैं, ठीक है। जब आप सीखना स्टार्ट करते हैं, कोई ऐसा नया काम स्टार्ट करते हैं, तो आप सोचते हैं इसको ऐसे कर लूँ तो और ज़्यादा अच्छा होगा, ठीक है, इसको इस तरीके से करूँ तो और ज़्यादा विस्तार, विस्तारित रूप इसको मिलेगा। तो शिक्षण एक तार्किक प्रक्रिया है, क्योंकि विद्यार्थी की विषय वस्तु और पाठ्यक्रम का विश्लेषण तार्किक आधार पर ही किया जाता है, तर्क के आधार पर ही किया जाता है। तर्क सकारात्मक होते हैं, ठीक है, और उन सकारात्मक तर्कों को पकड़कर ही विद्यार्थी का पूरा विश्लेषण हम करते हैं इसी आधार पर।
गुड इवनिंग। आज ही से शुरू हुई है मेरी क्लास, आज ही से शुरू हुई है, नौ बजे से, नौ बजे से थोड़ी लेट हो गई थी। आगे आइए। मैंने कहा था ना आपसे कि मैं औपचारिक और अनौपचारिक को और आगे चल के आपको पढ़ाऊंगी, तो वहां पर भी मैंने पढ़ा दिया था, लेकिन यहाँ फिर से आ गया ये। तो शिक्षण औपचारिक के साथ साथ अनौपचारिक प्रक्रिया भी है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि आप जो सब कुछ सीख रहे हो वो मेरी क्लास से सीख रहे हो, नहीं, आप बहुत सारी चीज़ें ऐसी हो, ऐसी है जिनको रोड पे चलते हुए, जिनको कहीं घूमते हुए, बस में चलते हुए, किसी दोस्त के मुंह से, मम्मी के मुंह से, किसी के भी मुंह से कभी भी आपने सुन लिया और सीख लिया और आत्मसात कर लिया। होता है ना ऐसा? सारी की सारी चीज़ें किताब से नहीं सीखी ना हमने, सारी की सारी चीज़ें टीचर से भी नहीं सीखी हमने, कुछ चीज़ें ऐसी है जो हमने हमारे परिवेश से, हमारे माता पिता से, हमारे दोस्तों से, हमारे रिश्ते नातेदारों से सीखी है, तो वो आ जाएंगी अनौपचारिक में। तो शिक्षण प्रक्रिया को बेहतर और सार गर्भित और ज़्यादा अच्छी बनाने के लिए, ठीक है, बनाने के उद्देश्य से विद्यालय में, जो विद्यालय में होगी वो औपचारिक और जो विद्यालय से बाहर होगी वो अनौपचारिक, ठीक है। विद्यालय से बाहर शिक्षा कार्यक्रम संचालित किए जाते हैं, बहुत सारी संगोष्ठी, कार्यशाला, ये सब होती है। तो कितने अच्छे अच्छे पॉइंट ये आ रहे हैं हमारे सामने। ओके, शिक्षण उपचारात्मक प्रक्रिया है। वाओ, कितना अच्छा शब्द आया ना, उपचारात्मक। लेकिन इससे पहले मैं देख लूँ क्या कह रहे हो। बिल्कुल रोज होगी क्लास, रोज मैं निकाल लूंगी एक घंटे नौ से दस आपके लिए, ठीक है। आज कितना टाइम हो गया मुझे बिल्कुल पता नहीं है, क्योंकि मैंने, ओ my God, डेढ़ घंटे हो गए क्लास चलते। जब है ना, मतलब आई गॉड, बिल्कुल सही कह रही हूँ, जब आप अपनी रुचि का काम करते हो ना, आपको पता ही नहीं चलता कैसे घंटे यूं ही निकल जाते हैं, आपको एहसास ही नहीं होता। डेढ़ घंटे हो गए, मुझे बिल्कुल पता नहीं चला कि इतना टाइम हो गया क्लास चलते। तो चलो जल्दी से पढ़ते हैं इसको। उपचारात्मक का मतलब क्या होता है? अच्छा, यहाँ पे एक नया टॉपिक पढ़ा दूँ आपको, निदान और उपचार वाला पढ़ा देती हूँ, क्योंकि टॉपिक आया है और आपके अभी वो चीज़ समझ में आ जाएगी तो लास्ट तक मैं बार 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 उसको समझाती रहूंगी, ठीक है। ये कौन है दोस्तों? ये है चुन्नू। कौन है? चुन्नू है। अच्छा, ये पहले यहाँ पे चुन्नू, ओके, वहां रख दे, है ना। तो ये, हाँ, ये अभी ना रो रहा है, ये अभी रो रहा है। गेट लगा जी, गेट लगा दे। हम्म, इसका, इस बच्चे का नाम पता है क्या है? चुन्नू है। और ये अभी रो रहा है। तो इसकी मम्मी ने इसके पापा से क्या कहा, ये इसकी मम्मी है और ये इसके पापा है। तो मम्मी ने पापा से कहा कि आज है ना चुन्नू कुछ खा नहीं रहा, पी नहीं रहा, किसी से बात नहीं कर रहा और बहुत परेशान सा है, पता नहीं उसको क्या हो गया, ठीक है, इसकी मम्मी कह रही है। तो पापा ने कहा खा लेगा अपने आप, छोड़ दो उसको अपने हाल पे। फिर मम्मी आ तो कहाँ उसको अपने हाल पे छोड़ती है। मम्मी ने कहा नहीं, मुझे लगता है मेरे बेटे कुछ बीमार हो गया है, इसको कोई परेशानी है, डॉक्टर के पास लेके जाओ। अब एक बार कहा, दो बार कहा, तीन बार कहा, बेचारे गए कि अब खाना ही नहीं देगी टाइम पे, जाना पड़ेगा, ठीक है। तो इसको लेकर गए कहाँ पे, डॉक्टर के पास में। ये डॉक्टर है, ओके, चुन्नू ये है, ओके, ये डॉक्टर है। अब चुन्नू को जब डॉक्टर के पास लाया गया तो डॉक्टर ने चुन्नू का हाथ पकड़ा और कहा अच्छा इसका हाथ कुछ गर्म हो रहा है, ठीक है। अब आप समझना चीज़ को, इसका हाथ कुछ गर्म हो रहा है। फिर इसका क्या किया, ब्लड टेस्ट किया। सबसे पहले इसका हाथ गर्म हो रहा है, फिर इसका ब्लड टेस्ट किया, फिर डॉक्टर ने बोला इसको मलेरिया है। फिर डॉक्टर ने बोला एक कड़वी सी दवाई इसको दी कि इसको पी के ये ठीक हो जाएगा। जिस पल डॉक्टर ने उसका हाथ पकड़ा और ये पता लगाया, सुई लगा के उसका ब्लड टेस्ट करके ये पता लगाया कि बच्चे को क्या बीमारी है, ध्यान से समझना, जिस पल ये पता लगाया कि बच्चों को क्या बीमारी है, जब आप किसी की समस्या का पता लगाते हो, ठीक है, समस्या का पता लगाना क्या कहलाता है आपका, समस्या का पता लगाना निदान कहलाता है। क्या कहलाता है, निदान कहलाता है। ध्यान से सुनना, यहाँ पे डॉक्टर का उदाहरण दिया क्योंकि डॉक्टर ही से ही ये शब्द निकल के आया निदान, इसलिए। अच्छा, वैसे ही मेरी क्लास में एक बच्चे को मैंने दस बार अधिगम पढ़ा दिया, लेकिन फिर भी समझ में नहीं आया। फिर मैं उससे पूछूंगी कि आप मेरी उस दिन क्लास में थे, तो उसने कहा हाँ मैम। मैंने कहा आप जब क्लास देख रहे थे तब क्या कर रहे थे, कि घर में शादी थी। लो अब मुझे पता चल गया कि क्यों नहीं उसके समझ में आया, क्योंकि उसका ध्यान कहीं और था। तो मैंने इस वक्त उस बच्चे का क्या किया, निदान किया, मैंने उसकी समस्या को जाना। तो दोस्तों इस निदान का अर्थ क्या होता है, समस्या को जानना। और इस निदान के खूब सारे नाम हैं, जैसे कि इस निदान को हम नैदानिक कहते हैं। क्या कहते हैं, नैदानिक कहते हैं। और क्या कहते हैं, निदानात्मक कहते हैं। क्या कहते हैं, निदानात्मक कहते हैं। क्या हो गया, इसको हम निदानात्मक कहते हैं। ओके, अब क्या आपको सिर्फ ये इतनी सी चीज समझ में आई? क्या आपको ये चीज यहाँ पे समझ में आई? जब आप किसी स्टूडेंट की या किसी रोगी की या किसी की भी समस्या का पता लगाते हैं तो उसको क्या कहते हैं एक शब्द में, निदान। क्या कहते हैं उसको एक शब्द में, नैदानिक। क्या बोलते हैं उसको एक शब्द में, निदानात्मक। ठीक है, ये तीनों उसी के नाम है, अलग अलग पंक्ति में अलग अलग रूप से ये काम हो जाते हैं। ठीक है, और जब उस डॉक्टर ने चुन्नू को क्या दी, कड़वी दवाई दी कि इसको पी के ये ठीक हो जाएगा, और चुन्नू उसको पी के बिल्कुल ठीक हो गया। और अब देखो अब क्या कर रहा है, स्माइल कर रहा है, अब मुस्कुरा रहा है। इसका मतलब अब क्या हो गया, ठीक हो गया। तो अब हम इसको क्या बोलेंगे, उपचार बोलेंगे। क्या बोलेंगे, उपचार बोलेंगे। मतलब कि जिस पल आपने चुन्नू की समस्या को ठीक किया, ठीक है, तो यहाँ पे आप उपचार का अर्थ क्या लिखेंगे? समस्या का निवारण करना या समस्या का समाधान करना। क्या लिखेंगे? समस्या का उपचार करना या समस्या का समाधान करना या समस्या का निवारण करना। अलग अलग लैंग्वेज में आप इसको लिखेंगे। और उपचार को आप औपचारिक और उपचारात्मक, ठीक है, अलग अलग शब्दों से जान सकते हैं। तो क्या आपको ये निदान और उपचार समझ में आया? यहाँ पे ये क्यों समझाया है? यहाँ पे ये इसीलिए समझाया क्योंकि ये बार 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 आएगा। तो देखो, निदान का मतलब है किसी की समस्या का पता लगाना, सिर्फ पता लगाना, और उपचार का मतलब है उस समस्या को दूर करना, उस समस्या का समाधान करना, उस समस्या का निवारण करना। क्या आपको ये दोनों चीजें समझ में आई? प्लीज कमेंट करके बताएं, ओके। तो देखिए यहाँ पे वही बात है कि शिक्षण प्रक्रिया में विद्यार्थियों को जो कठिनाई आती है ना, कठिनाई आने का मतलब क्या अभी बताया, निदान, ठीक है। कठिनाइयों का सामूहिक रूप से क्या करना दोस्तों, निवारण करना। अभी अभी मैंने बोला कि समस्या का निवारण करना, समस्या का समाधान करना, समस्या को दूर करना, और ये दूर करना ही क्या कहलाता है, उपचारात्मक कहलाता है। ये दूर करना ही उपचार कहलाता है। अलग अलग लैंग्वेज में, अलग अलग पंक्ति में, कभी उपचारात्मक कभी उपचार, इस तरीके से इसको यूज किया जाता है, ओके। इतना तो आप समझते ही है, नेट जेआरएफ की तैयारी कर रहे, ठीक है। तो शिक्षक और विद्यार्थी परस्पर निर्णय करके उचित शिक्षण युक्तियों का प्रयोग करते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि आपको समझ में आ गया होगा। सारे बच्चे कमेंट करके बताए समझ में आ गया क्या। आगे देखो, शिक्षण भाषाई प्रक्रिया है। आप ये बताओ, इस क्लास में जब मैंने शुरू शुरू में स्टार्ट की, मेरी आवाज़ नहीं आ रही, तो आप क्या कह रहे, मैम आवाज़ नहीं आ रही, मैम आवाज़ नहीं आ रही, मैम आवाज़ नहीं आ रही। क्या डेढ़ घंटे तक ऐसे चलता रहता तो क्या हम पढ़ पाते? बिल्कुल नहीं पढ़ पाते, ठीक है, क्योंकि भाषा बहुत ज़रूरी है। अब भाषा ज़रूरी नहीं है कि मुंह से ही बोली जाए, ठीक है, कई बार हाव भाव में ही सिखा दिया जाता है। हमारी बॉडी लैंग्वेज है, ये भी बहुत कुछ सिखाती है, ये भी एक तरीके की भाषा है। शिक्षण में संकल्पनाओं का, धारणाएं जो होती है, तथ्यों का, नए नए सिद्धांतों का, सामान्यीकरण का बोध भाषा के प्रयोग के द्वारा ही संभव है। जब तक आप भाषा का प्रयोग नहीं करेंगे, नए सिद्धांतों को, नए तत्वों को, नई धारणाओं को, नई संकल्पनाओं को नहीं समझ पाएंगे, ठीक है। शिक्षण प्रक्रिया भाषा शिक्षक और विद्यार्थियों के मध्य सेतु का काम करती है। और सेतु किसे बोलते हैं? जो नदी के ऊपर जो पुल बना होता है, जो ब्रिज बना होता है, उसको बोलते हैं आप सेतु, ठीक है। तो ये कह रही है कि जो भाषा होती है ना दोस्तों, एक सवाल आता है कि इंसानों को पशुओं से अलग श्रेणी में रखा गया है, किसके आधार पर? भाषा के आधार पर। क्योंकि अगर हमारे पास हमारी भाषा नहीं होती तो हम पशुओं के जैसे ही है बिल्कुल, ठीक है, कुछ भी अलग नहीं है हमें। तो ये भाषा ही है जो शिक्षक और विद्यार्थी के मध्य इन दोनों को जोड़ने का, जोड़ने वाली कड़ी है, इन दोनों को पास में लाती है, इन दोनों के बीच में मधुर संबंध, इन दोनों के बीच में अच्छा शिक्षक और छात्र का संबंध स्थापित करती है। तो भाषा एक सेतु का काम करती है। आपके बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी ये चीज़। लास्ट पॉइंट है बस।
शिक्षण सतत प्रक्रिया है। आप मत देखो, शिक्षण, बाहर की आवाज़ आ रही है या तो बंद कर दो या बाहर चले जाओ। हाँ, तो शिक्षण एक सतत प्रक्रिया है। सतत का मतलब हमेशा चलने वाली, निरंतर चलने वाली, ठीक है, लगातार चलने वाली प्रक्रिया को बोलते हैं सतत प्रक्रिया। शिक्षण हमेशा लगातार चलने वाली प्रक्रिया है, मतलब सतत प्रक्रिया है, ठीक है। शिक्षण एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। विद्यार्थी जीवन भर नए नए कौशल, नए नए ज्ञान, नई क्षमताओं, नए अनुभवों, कुछ ना कुछ सीखता ही रहता है। नए ज्ञान से, नए अनुभव से, नई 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 चीज़ों से कुछ ना कुछ एक छात्र हमेशा सीखता ही रहता है। इसीलिए शिक्षण सतत चलने वाली प्रक्रिया है, शिक्षण जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है, ठीक है। अब बताएं, कल पढ़ेंगे हम शिक्षण के उद्देश्य, लेकिन आप ये बताएं अब कितना समझ में आया। अगर आपके समझ में आया है तो आप पढ़े रोज, ठीक है। आपके और भी जानने वाले पढ़ते हैं तो उनको भी बोले कि पढ़ लो भाई। क्या हो गया? हाँ, होप बिलीव क्या कह रहे हैं कि हद है, अब कोई घर में तैयार नहीं हो सकता, मतलब क्या हुआ, क्या कह रहे हो आप? पता नहीं क्या बातें चल रही है आपकी, मैं तो पढ़ाने में बिजी थी। बताइए कितना समझ में आया, क्या समझ में आया, कैसी लगी पहली क्लास आपको, ठीक है, कैसी लगी आपको फर्स्ट क्लास ये बताएं। कल पढ़ेंगे हम शिक्षण के उद्देश्य। 116 लोग देख रहे हैं, बहुत अच्छी मात्रा में लोग देख रहे हैं और मैं चाहती हूँ जिस जिसको आवश्यकता है वो सभी देखें। आप अपने दोस्तों को, सभी लोगों को बताएं कि भाई देख ले क्लास अगर आपको ज़रूरत है तो। Thank you so much Meena Singh, नमस्कार। कल 9 बजे क्लास स्टार्ट हो जाएगी। आज भी 9 बज के और कुछ मिनट पे स्टार्ट हो गई थी, फिक्स 9 बजे स्टार्ट की थी, लेकिन आवाज़ मेरी नहीं आ रही थी और उस वजह से फिर दोबारा से मैंने क्लास को स्टार्ट किया। देखो, आप जीवन में कुछ भी काम करते हैं, आप खाना खाते, नहाते धोते, घर को संभालते, सब कुछ आप करते, लेकिन अगर वो मान लो आप लगातार कर रहे हो, 1 महीने, 2 महीने, 3 महीने आपने लगातार किया, एक दिन नहीं किया, सब निलवटा सन्नाटा, सब खत्म, ठीक है। लेकिन अगर आप पढ़ाई करते हो, ठीक है, और उस पढ़ाई से आप एक जगह जॉब लग गए हो अच्छी, आपने एक अच्छी पहचान बना ली, तब आपका सब कुछ बराबर नहीं होगा। तब आप चाहे कुछ भी ना करो तो भी आपकी इज्जत होगी समाज में, घर में, हर जगह। तो पढ़ो, कुछ अच्छा करो, जो आपकी रुचि है उसके अकॉर्डिंग आप अपने लिए फील्ड चुनो और कम से कम अपनी एक नई पहचान बनाओ, क्योंकि ये सब सोना जागना खाना पीना ये तो चलता ही रहता है, ठीक है, ये तो सभी करते ही है, इसमें क्या नया है, है ना।
ये तो मैं भी करती हूँ, आप भी करते हो, तो कुछ अच्छा करें, लग, लगे रहे, लगातार करते रहे। अब आप सो जाइए जाके, और मैं भी अब अपना काम करती हूँ, ठीक है। हाँ, रोज़ क्लास लेंगे हम, आप सारी क्लासेस देखें, ओके, ठीक है। अब चलते हैं, बाय बाय।